तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के साइंस सब्जेक्ट का, जी हाँ ध्यान से सुनिए, टेंथ क्लास के साइंस का मोस्ट इम्पॉर्टेंट मस्ट वीवीआई दो तीन नंबर वाला सब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों शामिल है। मतलब फिजिक्स के सभी चैप्टर को मिलाकर, केमिस्ट्री के सभी चैप्टर को मिलाकर, बायोलॉजी के सभी चैप्टर को मिलाकर, यानी कि ऑल चैप्टर को मिलाकर मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार की हूँ, एकदम निचोड़ निकाल कर। जो क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं, हर साल पूछे जाते हैं और जो चार पांच बार पूछे गए हैं और जो क्वेश्चन आप लोग के बोर्ड एग्जाम में पूछने की संभावना है, सभी तरह के क्वेश्चन को एक जगह इकट्ठा करके निचोड़ निकाल कर माथापेची करके मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं तैयार की हूँ। और इन्हीं क्वेश्चन में से आप लोग के बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा और कहीं से नहीं, ठीक है। यानी कि सारा क्वेश्चन, सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों के लिए अमृत के समान है, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सारे क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होना चाहिए। मेरे आंसर बताने से पहले आप लोग खुद क्वेश्चन को पढ़कर आंसर देने की कोशिश कीजिएगा। इस तरह आप लोग को पता चलेगा कि आप लोग की तैयारी कितनी बेहतर है। और उसके बाद से वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किया है ना, तो चारों तरफ शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा दबा कर शेयर करें। और उसके बाद से वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है, फटाफट लाइक कर दे। और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। So without any delay let's go to start.
हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है। देखिए सबसे पहला प्रश्न है, भले ही यहाँ पर प्रश्न नंबर दो लिखा हुआ है लेकिन आप लोगों को नंबरिंग पर नहीं जाना है। जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जो प्रश्न आप लोगों के लिए अति महत्वपूर्ण है, वही क्वेश्चन मैं आप लोगों को करा रही हूँ। जो क्वेश्चन आप लोग के बोर्ड एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं और जो क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछने की संभावना है, वो सारा क्वेश्चन मैं आप लोग को करा रही हूँ, इसीलिए नंबरिंग इधर उधर है। देखिए प्रश्न नंबर दो लिखा हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग थ्री तो है, फोर है और उसके बाद से देखिए नाइन हो गया है। तो नंबरिंग पर आप लोगों को नहीं जाना है, क्वेश्चन को पढ़ना है ध्यान से और आंसर देखना है कि किस तरह आंसर लिखा गया है और आप लोगों को अपने हिसाब से अपने शब्दों में किस तरह उत्तर देना है। अगर आप लोग अच्छे तरीके से लिखते हैं तो आप लोगों को फुल मार्क्स मिलेगा, इसीलिए शब्दों को पकड़ने की कोशिश कीजिएगा कि किस तरह आंसर दिया गया है। तो देखिए हमारे हिसाब से ये सबसे पहला प्रश्न है, भले ही प्रश्न नंबर दो लिखा हुआ है लेकिन ये पहला प्रश्न है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखिए प्रश्न पूछा जा रहा है कि पानी में रखा सिक्का उठा हुआ दिखता है क्यों? जब पानी में सिक्के को, कॉइन को रखा जाता है तो वो हल्का उठा हुआ प्रतीत होता है, हल्का उठा हुआ दिखाई देता है, ऐसा क्यों बताइए। ये पाँच छः बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। जरा इसका आंसर देखिए। उत्तर यानी कि आंसर में लिखा हुआ है कि पानी के अंदर रखा हुआ सिक्का कुछ ऊपर उठा हुआ मालूम पड़ता है, यह परिघटना प्रकाश के अपवर्तन के कारण होता है। ये जो पानी के अंदर सिक्के यानी कि कॉइन को रखा जाता है और सिक्का उठा हुआ प्रतीत होता है। तो ये जो घटना है, ये घटना किसके कारण होता है? प्रकाश के अपवर्तन के कारण, यानी कि रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के कारण। अब यहाँ पर देखिए फिगर बना दिया है, अगर आप लोग को फुल मार्क्स चाहिए तो ज़रा ये फिगर बना दीजिएगा और थोड़ा लंबा चौड़ा जिस तरह एक्सप्लेन किया है एक्सप्लेन कर देना है एकदम विस्तार से, तब आप लोग को फुल मार्क्स मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर फिगर बना दिया है और इसी चीज़ को यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया है कि पानी के अंदर बर्तन में सिक्का की स्थिति पी पर है। ये आप लोगों का बर्तन दिखाई दे रहा है और इस बर्तन के अंदर क्या है, पानी है और पानी में सिक्का की जो स्थिति है वो पी पर है, यानी कि पी बिंदु पर सिक्का रखा हुआ है। पी ए और पी बी दो आपतित किरणें निकलती है, पी ए और पी बी ये दोनों आपतित किरणें हैं और फिर ये सिक्के से टकरा के बाद वापस लौटती हैं। ए और बी से ये किरणें जो ही वायु माध्यम में अपवर्तित होती हैं वे अभिलंब से दूर हट जाती हैं, क्योंकि पानी वायु की अपेक्षा सघन माध्यम है। ये दोनों झुकी किरणें आंखों पर पी बिंदु का आभासी प्रतिबिंब पी डैश पर देखता है। ऐसा प्रतीत होता है कि पानी में सिक्का की वास्तविक स्थिति पी डैश पर है, लेकिन पी डैश पर सिक्का का आभासी स्थिति है जो पी से ऊपर है। अतः पानी में रखा गया सिक्का देखने पर कुछ उठा हुआ मालूम पड़ता है। अगर आप लोग चैप्टर पढ़ें तो ये आप लोगों को हर एक चीज़ समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से मैं आप लोगों को अपने हिसाब से समझा दे रही हूँ। देखिए ये बर्तन है और इसके अंदर पानी रखा हुआ है। सिक्के की स्थिति क्या है, पी बिंदु पर, यानी कि यहाँ पर सिक्का रखा हुआ है। हम लोगों को सिक्का उठा हुआ इसलिए प्रतीत होता है ना, क्योंकि जब प्रकाश की किरणें इस सिक्के से टकरा कर वापस लौटती हैं तो आप लोग देख सकते हैं, ये मान लीजिए दोनों किरणें हैं ए और बी, पी ए और पी बी दोनों किरणें इस सिक्के से टकरा कर जब वापस लौटती हैं ना, तो मान लीजिए एक किरण को एग्जाम्पल लेकर समझते हैं पी ए। मान लीजिए पी ए इस सिक्के से टकराकर वापस इस तरह लौटी तो इसको जाना चाहिए इस रास्ते से, इस पथ से, लेकिन क्योंकि ये जो किरणें हैं ये सघन से विरल में जा रही है, यानी कि ये पानी वाला माध्यम है और फिर ये ऊपर क्या है, वायु माध्यम है, यानी कि हवा वाला माध्यम, यानी कि पानी जो है ना, पानी माध्यम ये वायु की अपेक्षा सघन होता है, यानी कि ये क्या है, सघन माध्यम और ये क्या है, विरल माध्यम। ठीक है, यानी कि आप लोग पढ़े होंगे कि कोई भी किरण सघन से विरल में जाती है तो अभिलंब से दूर मुड़ जाती है। तो जैसे ही ये किरण पी ए जो है ना, पी ए इस तरह जाती है तो यहाँ पर ये तो सघन माध्यम था, पानी वाला माध्यम था, अब इसको मिल गया ऊपर वायु माध्यम। तो अब क्या होता है, इस बिंदु पर, ए बिंदु पर अभिलंब खींच दिया जाता है और ये जो किरणें जो सीधे जाने वाली थी, क्योंकि सघन से विरल में जा रही थी, तो माध्यम चेंज होने की वजह से ये अपने रास्ते को छोड़कर अभिलंब से, ये जो अभिलंब है ना, इससे दूर हट जाती हैं और ये, ये जो किरणें हैं इस तरह जाने के बजाय इधर मुड़ जाती हैं, इस तरह होकर चली जाती हैं। और बिल्कुल यही घटना होती है पी बी किरण के साथ, ये भी इसको जाना चाहिए इधर, लेकिन सघन से पानी से वायु में जाती है, हवा में, तो माध्यम चेंज होने की वजह से, मीडियम चेंज होने की वजह से ये जो किरणें हैं ये अभिलंब से दूर हट जाती हैं इस तरह और इस तरह होकर चली जाती हैं। और ऐसा लगता है कि ये जो दोनों किरणें हैं ये आकर इस बिंदु पर मिल रही हैं, इस बिंदु पर। और हम लोग जब देखते हैं यहाँ से तो हम लोगों को क्या दिखाई देता है कि सिक्का जो है ना यहाँ पर है, जबकि ये वास्तविक सिक्का नहीं है, रियल का सिक्का यहाँ पर रखा हुआ है। तो इसी वजह से ये रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश के अपवर्तन की वजह से हमें सिक्का हल्का सा उठा हुआ प्रतीत होता है, उठा हुआ दिखाई देता है। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा सवाल है कि मानव, तीसरा नहीं नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, ये पहला सवाल था, दूसरा सवाल ये है। तो अब देखिए यहाँ पर अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मानव आँख में दृष्टि दोष क्या है, यह कितने प्रकार के होते हैं। मनुष्य के आँख में दृष्टि दोष क्या है, किसे कहते हैं दृष्टि दोष और ये कितने प्रकार के होते हैं, आप लोगों को बताना है। तो देखिए एकदम ये हलवा क्वेश्चन है, आप लोग को पता होगा इसका Answer. सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है। Answer देखिए लिखा है कि सामान्य नेत्र द्वारा 25 सेंटीमीटर पर की वस्तुओं को स्पष्ट देखा जाता है। जब नेत्र इस स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी पर वस्तु को स्पष्ट नहीं देख पाता है तो कहा जाता है कि नेत्र में दृष्टि दोष है। बिल्कुल 25 सेंटीमीटर तक की वस्तुओं को एक नॉर्मल जो आँख होता है, सामान्य नेत्र, वो स्पष्ट और क्लियर देख पाता है। यानी कि स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी कितनी है, 25 सेंटीमीटर। एक जो स्वस्थ आँख होता है सामान्य नेत्र, वो 25 सेंटीमीटर की वस्तुओं, मतलब 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी वस्तुओं को एकदम स्पष्ट और क्लियर देख पाता है। लेकिन जब कोई नेत्र 25 सेंटीमीटर, जो कि स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी है, इतनी दूरी पर वस्तु को स्पष्ट और क्लियर नहीं देख पाता है तो कहा जाता है कि नेत्र में दोष आ गया है, यानी कि दृष्टि दोष है। नेत्र में क्या है, दृष्टि दोष है। अब ये जो दृष्टि दोष है ये चार प्रकार का होता है। नेत्र में दृष्टि दोष कितने प्रकार का, चार प्रकार का। एक होता है निकट दृष्टि दोष, यहाँ पर लिख दिया है लघु दृष्टिकोण, बट कोई दिक्कत नहीं है, आप लोगों के एनसीईआरटी बुक के हिसाब से मैं लेकर चल रही हूँ, आप लोग पढ़े होंगे। पहला जो दोष होता है वो होता है निकट दृष्टि दोष, दूसरा होता है दीर्घ दृष्टि दोष, ठीक है, दीर्घ इधर से लिखा जाता है, देखिए यहाँ पर लिखा गया है दीर्घ दृष्टि दोष। पहला दोष क्या होता है, निकट दृष्टि दोष, दूसरा होता है दीर्घ दृष्टि दोष, तीसरा होता है जरा दृष्टि, जरा दूरदर्शिता बोला जाता है, तीसरा दोष होता है जरा दूरदर्शिता, और चौथा होता है अबिंदुकता, अबिंदुकता। तो ये चार दोष होता है इंसान के, मनुष्य के आँख में, जब 25 सेंटीमीटर की दूरी को मनुष्य का नेत्र स्पष्ट नहीं देख पाता है तो कोई चार रीज़न होगा और चार ये दोष होते हैं मनुष्य की आँख में। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। I hope यहाँ पर आप लोग को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर कि यदि किसी विद्युत बल्ब के तंतु का प्रतिरोध 1200 ओम है, ध्यान दीजिए प्रतिरोध यानी कि आर बता दिया है 1200 ओम, ठीक है।
तो बल्ब 220 वोल्ट स्रोत से कितना, कितनी विद्युत धारा लेगा? यहाँ पर पूछा जा रहा है कि यदि किसी विद्युत बल्ब से, बल्ब है कोई और बल्ब के तंतु का, फिलामेंट का प्रतिरोध 1200 ओम है, तो बल्ब 200 वोल्ट के विभवांतर स्रोत से कितनी विद्युत धारा लेगा? यहाँ पर आई यानी कि विद्युत धारा पूछा जा रहा है और आप लोगों को पता है आई यानी कि विद्युत धारा का सूत्र क्या होता है, आई बराबर वी बटा आर. यही वाला सूत्र का यूज़ करना है, आप लोग आसानी से आंसर बता देंगे। वी तो बता दिया है ना, विभवांतर कितना 220 वोल्ट, और आर भी बता दिया है, आर क्या है 1200 ओम। बस सूत्र का यूज़ कीजिए, फार्मूला का आसानी से आंसर मिल जाएगा आप लोगों को। देखिए आई बराबर वी बटा आर होता है ना, तो वी दे दिया है 1200 ओम और सॉरी वी दे दिया है 220 वोल्ट और आर दे दिया है 1200 ओम, ठीक। तो वी बटा आर भर दीजिए, वी के जगह पर 220 वोल्ट भर दिया गया है यहाँ पर, और 1200 आर यानी कि प्रतिरोध की जगह पर 1200 यहाँ पर भर दिया गया है 1200 ओम, ठीक है। उसके बाद से इसको काट दिया गया है, ज़ीरो से ज़ीरो कट गया, बाईस बटा एक सौ बीस, फिर इसको काटा गया है दो से, ग्यारह दूना बाईस और फिर ये दो, सिक्सटी टू ज़ा वन हंड्रेड ट्वेंटी, और लास्ट में कट कर इतना आया है zero point one eight three ampere लगभग, यानी कि आई ये निकल गया कितना zero point one eight three ampere. ये हो गया। इसी तरह आप लोगों को यही फार्मूला आई बराबर वी बटा आर का यूज़ किया गया है और यहाँ पर आंसर निकाल दिया गया है। इसी फार्मूले का आप भी यूज़ करेंगे अगर विद्युत धारा पूछेगा तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव से संबंधित दक्षिण हस्त अंगूठा का नियम लिखिए। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है दक्षिण हस्त अंगूठा का नियम, फ्लेमिंग का नहीं पूछा जा रहा है, दक्षिण हस्त अंगूठा का नियम पूछा जा रहा है। यहाँ पर गलती से ना मिसप्रिंट हो गया है बोल सकते हैं, फ्लेमिंग का लिख दिया गया है, ये फिगर गलत दे दिया है। बाकी यहाँ पर डिफिनेशन जो है ना, आंसर सही लिखा गया है कि दक्षिण हस्त अंगूठा का नियम ये है कि यदि धारावाही तार को दाएं हाथ की मुट्ठी में इस प्रकार पकड़ा जाए कि अंगूठा धारा की दिशा की ओर संकेत करता हो तो हाथ की अन्य उंगलियां चुंबकीय क्षेत्र की दिशा व्यक्त करे, व्यक्त करेंगी। जी हाँ, दक्षिण हस्त अंगूठा का नियम यही है कि अगर कोई धारावाही सीधा तार है, सीधा धारावाही चालक तार है और इस सीधा धारावाही चालक तार को दाएं हाथ से, दायां हाथ याद रखना है, दायां हाथ का यूज़ करना है, दाएं हाथ की मुट्ठी में इस प्रकार पकड़ा जाए ना इस तार को कि अंगूठा जो है ना वो इस तार में धारा की दिशा को बताए। यानी कि अगर इस तार में ऊपर की ओर धारा बह रही है तो अंगूठा आप लोगों का ऊपर होना चाहिए। इसको ऐसे पकड़ना है ना दाएं हाथ से कि अंगूठा आप लोगों का ऊपर हो, ठीक है। अंगूठा धारा की दिशा को दिखाए, अगर धारा ऊपर की तरफ बढ़ इसमें प्रवाहित हो रही है इस तार से तो अंगूठा किधर होना चाहिए, धारा की दिशा की ओर, ऊपर की ओर। तो जितनी भी उंगलियां हैं ना, चारों उंगलियां, चारों उंगलियां वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दिखाएंगी। तो ये है आप लोग का दक्षिण हस्त नियम, आप बोल सकते हैं मैक्सवेल का दक्षिण हस्त नियम। तो ये यहाँ पर गलत फिगर दे दिया है, फ्लेमिंग का दे दिया है, ये फिगर नहीं रहेगा।
बाकी ये आंसर लिखा बिल्कुल सही लिखा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल है कि तारे क्यों टिमटिमाते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बार बार आप लोग आप लोगों के बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। चलिए इसको देख लीजिए कैसे लिखना है आप लोगों को आंसर। तारों से निकलने वाली किरणें वायु माध्यम से चलकर हमारे पास पहुंचती हैं। विभिन्न सतहों पर वायु के घनत्व भिन्न भिन्न है, अतः प्रकाश की किरण को माध्यम के विभिन्न विभिन्न घनत्व से गुजरने में अपवर्तन के कारण विचलन होता है और ये विचलित प्रकाश हमारी आंखों तक पहुंचता है, जिससे तारों को निर्दिष्ट स्थान पर नहीं देख पाते हैं और ये टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। पता चल गया होगा आप लोगों को तारे क्यों टिमटिमाते हैं। भाई तारों से जो निकलने वाली किरणें हैं ना, जब आती है हम लोग के आंखों तक, तो हम लोग तो भाई पृथ्वी पर हैं और पृथ्वी के वायुमंडल में तेज हवाएं चलती हैं, क्या है एटमॉस्फेयर है, वायुमंडल है, और तारा बहुत दूरी पर रहता है और तारे से जो किरणें आती हैं वो वायुमंडल के साथ आ, क्या होती है, उनका अपवर्तन हो जाता है। कभी मान लीजिए ये किरणें आई तारों से और वायुमंडल के अपवर्तन के कारण कभी इधर विचलित हुई, कभी इधर, कभी इधर, कभी इधर, कभी इधर, कभी इधर, और फिर हमारे आंखों तक पहुंचती है। तो ऐसा लगता है कि तारा कभी यहाँ पर है, कभी यहाँ पर है, कभी यहाँ पर है। ऐसा मतलब जो किरणें हैं ना वो विचलित होती रहती हैं अपने पथ से, और इसीलिए हमें तारे जो है ना टिमटिमाते हुए नज़र आते हैं। तो यही कारण है, ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट समझते हुए इसको माइंड में फिट कर लेना है, याद कर लेना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब यहाँ पर अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि वैद्युत चुंबकीय प्रेरण से आप क्या समझते हैं? Electromagnetic induction, what do you mean by electromagnetic induction? वैद्युत चुंबकीय प्रेरण किसे कहते हैं आप लोगों को बताना है, जो कि बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप लोग को पढ़े हो, अगर आप लोग पढ़े होंगे तो ये आसान लगा होगा आप लोगों को। चलिए ज़रा देख लेते हैं आंसर में क्या लिखा हुआ है। किसी कुंडली पर आरोपित चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के बदलने के कारण कुंडली में विद्युत धारा प्रवाहित होने की घटना को विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। बिल्कुल सही बात है। कुंडली पर आरोपित चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के बदलाव के कारण, बदलने के कारण, परिवर्तन के कारण कुंडली में क्या होता है, धारा प्रेरित होती है, जिसे हम लोग कहते हैं विद्युत, उस घटना को विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। ये एक्सपेरिमेंट किसने किया था, वो साइंटिस्ट का नाम क्या है, जरा आप हमें कमेंट में लिख कर तो बताइए। अगर पढ़े हैं ये चैप्टर तो आप लोग बताइए, एक्सपेरिमेंट करने वाले वो पहले साइंटिस्ट कौन थे, बताएं। एक्सपेरिमेंट मैं आप लोग को बता देती हूँ। एक्सपेरिमेंट कुछ इस तरह से था कि वो उन्होंने एक कुंडली लिया था। वैज्ञानिक जो थे, वैज्ञानिक का नाम आप लोगों को बताना है, मैं आप लोगों को एक्सपेरिमेंट बता रही हूँ। क्या किए वैज्ञानिक कि वो एक कुंडली लिए थे और कुंडली में एक गैल्वेनोमीटर जोड़ दिए थे और इस कुंडली के पास एक चुंबक, चुंबक का एन वाला भी सिरा हो सकता है और एस वाला भी सिरा, कोई भी ले सकते हैं आप लोग। और चुंबक को एकदम तेजी से इस कुंडली के पास लेकर गए और चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं आप जानते हैं, चुंबकीय क्षेत्र, चुंबक है तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं तो होंगी ही। तो जैसे जैसे
इस चुंबक को कुंडली के पास लेकर गए तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं पहले मान लीजिए पहले दो थी, इस मतलब चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं जो गुजर रही थी इस कुंडली से, मान लीजिए पहले दो थी और नज़दीक ले गए तो तीन हो गई, ये तीन हो गई, फिर और नज़दीक ले गए तो चार हो गई, और लेकर गए नज़दीक तो पाँच हो गई। इस तरह पाँच छः सात आठ नौ मतलब लगातार चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में बदलने के कारण, बदलाव के कारण, परिवर्तन के कारण इस कुंडली में एक धारा प्रेरित हुई और ये जो गैल्वेनोमीटर जो था, गैल्वेनोमीटर का सुई, ये विक्षेपित हुआ। यानी कि इस कुंडली में एक धारा प्रेरित हुई जिसे हम लोग कहते हैं प्रेरित धारा। और इस पूरी घटना को, जो ये घटना हुआ कुंडली के पास चुंबकीय चुंबक को ये आगे पीछे करने की वजह से जो इस कुंडली में धारा प्रेरित हुआ, इस पूरी घटना को कहते हैं हम लोग विद्युत चुंबकीय प्रेरण। I hope आप लोगों को ये पहले से ही पता होगा। और वो वैज्ञानिक का नाम क्या है बताएं फटाफट कमेंट में। और फिर ये वही बात आगे लिखा गया है कि अगर किसी कुंडली के गर्भ में एक चुंबक को कोई ध्रुव गति से प्रवेश कराया जाता है तो कुंडली से प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न होती है। वही बात है कि कुंडली में अगर आप विद्युत चुंबक को गति कराते हैं कुंडली के पास तो क्या होता है कि वो कुंडली में एक धारा प्रेरित होती है जिसे हम लोग प्रेरित धारा कहते हैं और उस पूरी घटनाओं को विद्युत चुंबकीय प्रेरण यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहते हैं। ये बहुत ज़्यादा आसान है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तल लेंस की वक्रता केंद्र पर रखे बिंब के प्रतिबिंब के लिए एक किरण आरेख खींचिए और उस प्रतिबिंब की प्रकृति, आकार और स्थान को लिखना है। उत्तल लेंस की बात हो रही है, ध्यान से सुनिए, उत्तल लेंस की बात हो रही है और उत्तल लेंस के वक्रता केंद्र पर रखना है बिंब यानी कि वस्तु को, और जहां पर प्रतिबिंब बन रहा है उस प्रतिबिंब की प्रकृति बताना है, आकार बताना है, स्थान बताना है। तो जैसा कि यहाँ पर आरेख खींच दिया गया है कि ये है आप लोगों का उत्तल लेंस। उत्तल लेंस के वक्रता केंद्र पर यहाँ पर रख दिया गया है वस्तु को और इससे दो किरण लेकर गुजारा गया है ऐसे, पहला किरण ये हो गया, दूसरा किरण, ये दोनों किरण यहाँ पर आकर मिल रही है और प्रतिबिंब यहाँ पर बन रहा है, ए डैश और बी डैश, ये प्रतिबिंब है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि उत्तल लेंस के वक्रता केंद्र पर रखे बिंब के प्रतिबिंब का किरण आरेख ये खींचा हुआ है और इस स्थिति और इस स्थिति में प्रतिबिंब जो है ना लेंस के दूसरी ओर समान दूरी पर वक्रता त्रिज्या पर बनता है। ये हो गया आप लोगों का, जितना इसकी दूरी है उतना ही, मतलब जितना वस्तु की दूरी दूरी है उतना ही प्रतिबिंब की दूरी, ठीक है। वास्तविक और उल्टा होता है। ये जो प्रतिबिंब बनता है आप लोग देख सकते हैं रियल में किरणें जो जा, ये जो दोनों किरणें हैं ये रियल में जाकर मिलती है यानी कि वास्तविक है और उल्टा प्रतिबिंब बना है। ये वस्तु ए डै ए बी है इधर ऊपर की ओर, लेकिन जो प्रतिबिंब बना है ये नीचे की ओर है यानी कि प्रतिबिंब उल्टा बना है और ये वास्तविक यानी कि रियल इमेज है, रियल प्रतिबिंब है और समान आकार का है। जितना आकार ए बी का है यानी कि जितना साइज ए बी वस्तु का है उतना ही साइज, उतना ही आकार ए डैश बी डैश यानी कि प्रतिबिंब का है। तो इस तरह आप लोगों को लिख देना है प्रकृति, आकार, साइज और स्थान।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एमीटर और वोल्ट मीटर को विद्युत परिपथ के साथ क्रमशः श्रेणी एवं समांतर क्रम में क्यों जोड़ा जाता है? बताना है कि एमीटर को श्रेणी क्रम में और वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में क्यों जोड़ा जाता है। देखिए, आप लोग जानते हैं कि अमीटर के द्वारा परिपथ की धारा को मापा जाता है। विद्युत धारा को मापने के लिए हम लोग अमीटर का यूज़ करते हैं और अमीटर का प्रतिरोध बहुत कम होता है, इसलिए अमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। लेकिन वोल्ट मीटर के द्वारा परिपथ के दो बिंदुओं के बीच विभवांतर को मापा जाता है और जब विभवांतर को मापा जाता है तो जो वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है ना, वो बहुत अधिक होता है और इसीलिए वोल्ट मीटर को हम लोग समांतर क्रम में जोड़ते हैं। ठीक है, ये था रीज़न। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। एमीटर को श्रेणी क्रम में इसलिए जोड़ते हैं क्योंकि एमीटर का प्रतिरोध बहुत कम होता है और वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में इसलिए जोड़ते हैं क्योंकि वोल्ट मीटर का प्रतिरोध बहुत ज़्यादा होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी छड़ चुंबक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं खींचिए। देखिए इसमें दो क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर जो फोर है ना, इसमें दो क्वेश्चन है। ए में बोल रहा है कि किसी छड़ चुंबक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं खींचना है, बताना है, खींच कर दिखा देना है। और बी में पूछा जा रहा है कि किसी क्षैतिज संचरण तार, जो कि पावर लाइन बोला जाता है, किसी क्षैतिज संचरण तार में पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, इसके ठीक नीचे की किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी? ये दूसरा क्वेश्चन है। सबसे पहले ए का आंसर देख लेते हैं। किसी छड़ चुंबक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र रेखा रेखाएं खींचनी है, तो देखिए ये रहा आप लोग का छड़ चुंबक और इसके चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं खींच दी गई है। इसी तरह आप लोगों को भी खींच देना है। ये भी क्वेश्चन आप बोल सकते हैं तीन चार बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट समझते हुए इसको भी देख लीजिए किस तरह आंसर लिखा गया है यहाँ पर। अब देखिए बी नंबर जो क्वेश्चन है ना, किसी क्षैतिज संचरण तार, क्षैतिज ये हो गया आप लोग का क्षैतिज, देखिए यहाँ पर फिगर में तो बना ही दिया है, ये हो गया क्षैतिज संचरण तार यानी कि पावर लाइन में पूरब से पश्चिम, ये हो गया पूरब, ये हो गया पश्चिम, ए और बी करके दिखाया गया है। ठीक है, पूरब से पश्चिम यानी कि इधर धारा जो है ना, विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, तो इसके ठीक नीचे के किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी? तो आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर दिखा भी दिया गया है चुंबकीय क्षेत्र रेखा की दिशा इस तरफ है, यानी कि इस तरफ नीचे की तरफ है ना, नीचे की तरफ पूछा जा रहा है कि इसके ठीक नीचे के किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी, तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा इस तरफ अंदर से फिर बाहर की तरफ, फिर अंदर से फिर बाहर की तरफ, इस तरह है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत मोटर का क्या सिद्धांत है? विद्युत मोटर का क्या सिद्धांत है बताना है। उत्तर में आंसर में लिखा हुआ है कि जब किसी कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में रखकर उसमें धारा प्रवाहित की जाती है तो कुंडली पर एक बल युग्म कार्य करने लगता है जो कुंडली को उसके अक्ष पर घूमने का कार्य घूमने का कार्य करता है। जैसे कि दो चुंबक हैं, एक एन और एक एस, एन से निकलेंगी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, एस में प्रवेश करेंगी, ठीक है, इस तरह, यानी कि एन और एस के बीच क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र। चुंबकीय, इसी चुंबकीय क्षेत्र में अगर हम किसी कुंडली को रख देते हैं और इस कुंडली में धारा प्रवाहित कर देते हैं तो आप लोग जानते हैं कि अगर किसी भी कुंडली में, किसी भी तार में धारा प्रवाहित होती है तो उस तार में भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, यानी कि इस तार में भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, इस कुंडली में भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा और ये ऑलरेडी चुंबकीय क्षेत्र में रखा हुआ है। तो आप लोग जानते हैं कि एक चुंबक दूसरे चुंबक पर तो बल लगाता है, यानी कि ये भी इसमें धारा प्रवाहित होने के कारण कुंडली एक तरह से कुंडली के चारों तरफ भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, यानी कि इसका भी अपना एक चुंबकीय क्षेत्र होगा और ये खुद ऑलरेडी चुंबकीय क्षेत्र में रखा हुआ है, यानी कि जो चुंबकीय क्षेत्र है इस कुंडली पर बल लगाता है और इस कुंडली को राउंड राउंड यानी कि अपने अक्ष पर गोल गोल घुमाने का कार्य करता है। और आगे क्या होता है, बस इतना ही, गोल गोल घुमाने का कार्य करता है, जिसके वजह से वो घु-, अ, कुंडली जो है वो घूमती है और इस तरह विद्युत मोटर जो है ना काम करता है। और होता ये है कि विद्युत धारा से हम लोग यांत्रिक ऊर्जा प्राप्त करते हैं, यानी कि विद्युत ऊर्जा से, अ, यांत्रिक ऊर्जा हम लोग प्राप्त करते हैं। ये तो इतना ही आंसर लिखा हुआ है, बट आप लोग अपने से जोड़ जाड़ कर और भी लंबा कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश का परावर्तन क्या है, इसके नियमों का सचित्र उल्लेख करें। प्रकाश का परावर्तन, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट किसे कहते हैं, और इसका जो लॉ होता है, नियम, उसको सचित्र यानी कि चित्र के साथ उल्लेख करना है, एकदम विस्तार से बताना है आप लोगों को। तो चलिए देखते हैं। प्रकाश की किरणें जब किसी चिकने सतह पर पड़ती हैं तो परावर्तित हो जाती हैं। यह घटना प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। यानी कि जब प्रकाश की किरणें जो होती है ना, लाइट की किरणें, रे, वो किसी चिकने सतह पर पड़ती हैं, गिरती हैं, तो उस चिकने सतह से टकरा कर फिर वो वापस लौट जाती हैं। तो इसी लौटने की घटना को हम लोग कहते हैं प्रकाश का परावर्तन, यानी कि रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। अब प्रकाश के परावर्तन के दो नियम हैं, दो लॉज हैं। पहला लॉ यानी कि पहला नियम ये है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और परावर्तक सतह पर आपतन बिंदु से डाला गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। जरा इसको समझिए। अभी आप लोगों को, आप लोग जो देख पा रहे हैं स्क्रीन, ये आप लोगों का तल है और इस पर मैं ये हो गया आप लोग का परावर्तक सतह, खींच दी परावर्तक सतह, ठीक है। आपतित किरण आई, आपतित किरण कहते हैं आने वाली किरण को, तो ये आई और इस बिंदु पर टकराई और टकरा कर फिर वापस लौट गई, यानी कि परावर्तित हो गई। और ये जो बिंदु है सत, ये आप लोगों का परावर्तक सतह हो गया। तो परावर्तक सतह पर ये जो बिंदु है इस पर हम लोग इस तरह लंब खींच दिए, ऐसे सीधा 90 डिग्री का लाइन, इसको बोला जाता है अभिलंब। तो आप लोग देख पा रहे हैं ये जो मैं अभी खींची परावर्तक सतह या फिर आपतित किरण जो आई या फिर परावर्तित किरण गई या फिर जो भी अभिलंब खींची, इसका तल क्या है? इसका तल स्क्रीन है, स्क्रीन पर मैं खींच रही हूँ। ऐसा थोड़ा ना हो रहा है कि मैं खींच रही हूँ तो ये किरणें जो है ना, ये जो लाइन है ये आप लोगों की आँख में जाकर घुस जा रही है, ऐसा तो नहीं हो रहा है। यानी कि जो भी मैं खींच रही हूँ, परावर्तक सतह हो या फिर आपतित किरण को ला रही हूँ, परावर्तित किरण जा रही है या फिर अभिलंब खींच रही हूँ, इस एक ही तल में हो रहा है, स्क्रीन के तल में। तो इसी को तो कहते हैं, यही है आप लोगों का पहला नियम कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं, ठीक है। उसके बाद से दूसरा नियम ये है कि आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। ये हो गया आप लोगों का परावर्तक सतह जहाँ से किरणें टकराकर वापस लौटती हैं। तो ये हो गया आपतित किरण, आपतित किरण आई और परावर्तक सतह पर टकराई इस बिंदु पर, ठीक है। इस बिंदु पर जब टकराई आपतित किरण तो ये टकरा कर वापस लौटेगी, यानी कि परावर्तित होगी, तो परावर्तित हो गई। लेकिन दूसरा नियम ये कहता है ना कि जितना कोण पर आएगी किरणें, आपतित किरण जितना कोण पर आएगी उतना ही कोण पर वापस लौटेगी। यानी कि आपतित किरण आई इस बिंदु पर, तो इस बिंदु पर आप लोग 90 डिग्री का लाइन खींच दिए, 90 डिग्री यानी कि अभिलंब खींच दिए। तो अभिलंब से ये जो आपतित किरण आई है ना, इसके बीच के कोण को कहते हैं हम लोग आपतन कोण। यानी कि आपतित किरण और अभिलंब के बीच के कोण को क्या कहते हैं, आपत आपतन कोण। जितना कोण पर किरण आती है उसको कहते हैं आपतन कोण। और फिर ये परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच के कोण को, हाँ, इस कोण को कहते हैं हम लोग परावर्तन कोण। जितना कोण पर किरणें वापस लौट जाती है, परावर्तित हो जाती है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर हो जाता है, होता है हमेशा। यानी कि जितना कोण पर किरणें आती हैं, आपतित होती है, उतना ही कोण पर, उतना ही एंगल पर वो वापस लौट जाती है। अगर आई है नाइन, यहाँ पर मान लीजिए आपतित किरण जो है ना आई है तीस डिग्री पर, तीस डिग्री पर ये आपतित हुई, यानी कि अभिलंब और आपतित किरण के बीच का जो कोण है वो तीस डिग्री है। तीस डिग्री पर ये किरणें आई है ना, तो परावर्तित यानी कि टकरा कर वापस तीस डिग्री पर ही लौटेगी। अगर साठ डिग्री पर आई है तो यहाँ पर भी साठ डिग्री पर ही परावर्तित होगी, यानी कि जितना कोण आपतन होगा उतना ही कोण परावर्तन होगा, ठीक है। तो ये आप लोगों को याद रखना है दो नियम प्रकाश का परावर्तन का।
अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है कि दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद क्यों नहीं करती। दो जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती हैं वो एक दूसरे को प्रतिच्छेद यानी कि काटती क्यों नहीं है। देखिए Answer में लिखा हुआ है कि अगर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं तो क्षेत्र के किसी बिंदु विशेष पर दिक् सूची दो दिशाओं को इंगित करेगा जो असंभव है। जो दिक् सूचक की सुई है ना, अगर एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं तो दिक् सूचक को तो दो दिशाओं की ओर इंगित करना पड़ेगा ना। दो दिक् सूचक की जो सुई है उसको दो दिशाओं को दिखाना पड़ेगा, जो कि असंभव है। दिक् सूचक का तो एक ही सुई रहता है इस तरह।
जो कि नॉर्थ और साउथ को दिखाता है या फिर दिशा को दिखाता है। लेकिन अब अगर प्रतिच्छेद करेंगी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को काटेंगी तो फिर एक ही सुई है और इसको दो दिशाओं को दिखाना है तो फिर ये कैसे दो दिशाओं की तरफ इंगित करेगा। यही कारण है कि दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती हैं। इस तरह आप लोग को Answer लिख देना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। आगे बढ़ते हैं, फ्लेमिंग के वाम हस्त के नियम को लिखें। फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम को बताना है, ये भी एकदम आसान है। देखिए Answer में लिखा हुआ है कि अपने बाएं हाथ की तर्जनी, बाएं हाथ का ये नियम है ना फ्लेमिंग के वाम हस्त का नियम, तो बाएं हाथ का ही यूज़ करना है आप लोगों को। तो बाएं हाथ की तर्जनी, मध्यमा तथा अंगूठे को परस्पर फैलाकर इस प्रकार रखा जाता है कि तीनों उंगलियां परस्पर लंबवत रहें। बाएं हाथ का तर्जनी जो है और मध्यमा यानी कि बीच वाली उंगली और अंगूठे, तीनों को ऐसे फैलाया जाता है कि तीनों एक दूसरे के लंबवत हो यानी कि 90 डिग्री हो। और यदि तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दिखाए, ये जो तर्जनी है ये अगर ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दिखाए और मध्यमा यानी कि बीच वाली उंगली धारा की दिशा को बताए तो अंगूठा जो है ना ये चालक की गति की दिशा बताता है। तो ये है आप लोगों का फ्लेमिंग का वाम हस्त यानी कि बाएं हाथ का नियम। I hope आप लोग जानते होंगे, ये पहले से ही पढ़ चुके होंगे, एक तरह से आप लोग का रिवीजन है और मोस्ट इंपॉर्टेंट करा रही हूँ, तो ये चीज़ आप लोग ये क्वेश्चन ध्यान में रख लीजिए कि हाँ ये क्वेश्चन पूछ सकता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश का अपवर्तन क्या है, इसके नियमों का उल्लेख करें। रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट बताना है और उसके लॉज को बताना है। देखिए Answer में लिखा हुआ है कि प्रकाश के एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर उसकी दिशा में होने वाले परिवर्तन की घटना को प्रकाश का अपवर्तन यानी कि रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट कहते हैं। ये आसान है, आप लोग जानते भी होंगे। मान लीजिए कोई माध्यम है, माध्यम वन कोई भी हो सकता है, मान लीजिए वायु यानी कि हवाई है, और दूसरा माध्यम है माध्यम दो, माध्यम दो भी कोई और हो सकता है, जल हो सकता है। माध्यम वन मान लेते हैं वायु यानी कि हवा है और माध्यम दो मान लेते हैं जल है। तो जब प्रकाश की किरणें एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती हैं तो क्योंकि वो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती हैं तो होता ये है कि वो अपने पथ से विचलित हो जाती हैं, अपने रास्ते से भटक जाती हैं। वो या तो अभिलंब, देखिए एक माध्यम को दूसरे माध्यम से अलग करने वाला ये जो सतह है ना, ये सतह, इस सरफेस को कहते हैं हम लोग अपवर्तक सतह। ठीक है, मान लीजिए माध्यम वन था वायु और दूसरा माध्यम जल, तो इन दोनों इन दोनों माध्यम को अलग करने वाला ये सतह क्या कहलाता है, अपवर्तक सतह। तो जो किरणें आती हैं जिस अपवर्तक अपवर्तक सतह के जिस बिंदु पर आती है ना, उस पर 90 डिग्री का लाइन खींच दीजिए अभिलंब। तो ये जो किरणें आई इसको अपने इस रास्ते से होकर जाना चाहिए, जिस रास्ते से होकर आ रही है उस रास्ते से होकर जाना चाहिए। लेकिन क्योंकि ये वायु से जल माध्यम में जा रही है यानी कि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रही है, तो ये अपने रास्ते से विचलित हो जाती है। ये जो किरणें हैं या तो इस अभिलंब से इस तरह दूर हट जाती हैं, जो लंब है इससे दूर हट जाती है, या फिर इसी लंब की ओर मुड़ जाती है। तो ये होता है घटना। तो इसी घटना को कहते हैं हम लोग प्रकाश का अपवर्तन।
एक बार फिर से समझिए, प्रकाश की जो किरणें हैं वो एक माध्यम से, माध्यम कोई भी हो सकता है, यहाँ पर मैं समझाने के लिए वायु ले ली हूँ और जल ले ली हूँ, कोई भी माध्यम हो सकता है। तो जब प्रकाश की किरणें एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती हैं तो वो अपने पथ से, ये जो रास्ता है वो अपने रास्ते से विचलित हो जाती है, यानी कि भटक जाती है, हट जाती है। या तो वो अभिलंब से दूर हटती है या फिर वो अभिलंब की ओर मुड़ जाती है। इसी घटना को कहते हैं हम लोग प्रकाश का अपवर्तन। और इसके भी दो नियम हैं, प्रकाश के अपवर्तन के भी दो नियम हैं। पहला नियम कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। ये परावर्तन का भी पहला नियम था कि ये जो प्रकाश की किरणें आती हैं एक माध्यम से दूसरे माध्यम में, तो ये अपवर्तन भी, जो आपतित किरण आई और उनका जो अपवर्तन हुआ, यानी कि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में गई और अभिलंब से दूर हटी या फिर अभिलंब की ओर मुड़ी, तो ये सब एक ही तल में होता है। ऐसे थोड़ो ना होता है कि ये किरण आ रही है और आप सिर्फ आपके आंख में डायरेक्ट आकर घुस गई, ऐसा थोड़ो ना हुआ। ये जो भी मैं खींच रही हूँ लाइन, ये स्क्रीन का तल है, सतह है, यानी कि आपतित किरण, ये अपवर्तित किरण और ये जो अभिलंब है, ये तीनों एक ही तल में, इसका तल क्या है, स्क्रीन है। तो ये यहाँ पर पहला नियम यही है कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब, ये तीनों एक ही तल, एक ही सरफेस में होते हैं, ठीक है। और प्रकाश के किसी खास रंग के लिए आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या में एक निश्चित अनुपात होता है जिसे अपवर्तनांक कहते हैं। इस नियम को स्नेल का नियम भी कहा जाता है और यह है दूसरा नियम, अपवर्तन का नियम, ठीक है। चलिए ये दोनों नियम हो गए। I hope आप लोग ये पहले से ही भी जानते होंगे। अब आप बोल सकते हैं इसको इंपॉर्टेंट समझते हुए याद कर लीजिए, ये भी क्वेश्चन कितना बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लघु पतन से आप क्या समझते हैं? किसी कारण से जब जीवित तार यानी कि जिंदा तार जो होता है मेन और उदासीन तार एक दूसरे से सट जाते हैं तो लघु पतन की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। इस परिस्थिति में प्रतिरोध शून्य यानी कि जो रुकावट होता है ना वो शून्य हो जाता है और परिपथ में एकदम तीव्र धारा, बहुत ही तेज धारा बहने लगती है और धारा के उच्च होने पर काफ़ी ताप उत्पन्न होता है जिससे अग्नि की उत्पत्ति होने लगती है तथा परिपथ में आग लगने का भय रहता है। इसी को तो कहते हैं हम लोग लघु पतन। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन की विद्युत धारा क्या है, इसकी इसका समीकरण एवं मात्रक लिखें। तो विद्युत धारा आवेश के प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं, इसे आई से सूचित किया जाता है और आई बराबर होता है क्यू बटा टी और इसका मात्रक एम्पियर होता है। ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं। प्रकाश का वर्ण विक्षेपण क्या है, स्पेक्ट्रम कैसे बनता है, आप लोगों को बताना है। देखिए, जब सूर्य का श्वेत प्रकाश किसी प्रिज्म से होकर गुजरता है तो यह सात रंगों में विक्षेपित हो जाता है।
जब श्वेत प्रकाश, जो सूर्य का श्वेत प्रकाश है, वो किसी प्रिज्म प्रिज्म से होकर गुजरता है तो वो सात रंगों में विक्षेपित यानी कि टूट जाता है। श्वेत प्रकाश के प्रिज्म द्वारा सात रंगों में विभक्त होना प्रकाश का विक्षेपण कहलाता है। तो जब ये श्वेत प्रकाश प्रिज्म से होकर सात रंगों में इस तरह विक्षेपित हो जाता है, बढ़ जाता है, तो इसी सात रंगों में बढ़ जाने को, विक्षेपित हो जाने को कहते हैं हम लोग वर्ण विक्षेपण, यानी कि वर्ण का, रंग का विक्षेपण हो गया। ठीक है, ये सात रंग बैगनी, नीला, आसमानी, हरा, पीला, नारंगी और लाल है। लाल वर्ण के किरणों का विचलन न्यूनतम और बैगनी वर्ण के किरणों का विचलन महत्तम होता है। यानी कि लाल रंग का जो किरण होता है ना, इसका विचलन थोड़ा कम होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा विचलन होता है बैगनी रंग के कलर का, मतलब बैगनी कलर का। उन रंगों को एक पर्दा पर उतारा जाए तो पर्दा वर्णपट कहलाता है। जिस ये जो सात रंगों में विभाजित हो जाती है किरणें, श्वेत प्रकाश प्रिज्म से होकर गुजरती है ना, तो सात रंगों में विभक्त हो जाती है, बढ़ जाती है। अगर इसको एक पर्दे पर उतार लिया जाए तो उस पर्दा को क्या कहा जाता है, वर्णपट कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रिज्म से होकर श्वेत प्रकाश, प्रिज्म से होकर प्रकाश के अपवर्तन का किरण आरेख खींचना है। प्रिज्म से होकर प्रकाश का अपवर्तन का किरण आरेख, कि कैसे प्रिज्म से प्रकाश का अपवर्तन होता है, तो किरण आरेख यहाँ पर खींच दिया गया है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सबसे पहले प्रिज्म से जो किरणें आई, ये जो किरणें आपतित हुई प्रिज्म के इस सतह पर, फिर परावर्तित हुई, यहाँ पर अपवर्तित हुई। अपवर्तित होने के बाद दोबारा इनका यहाँ पर अपवर्तन हुआ और इधर से निर्गत किरण के रूप में बाहर निकली, जहाँ पर निर्गत कोण पड़ा बना। तो ये हर एक चीज़ आप लोग जानते होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। विद्युत बल्ब का नामांकित चित्र बनाइए। विद्युत बल्ब का चित्र बना देना है, तो देखिए बना दिया गया है। ये विद्युत बल्ब का चित्र है, आप लोग अच्छे से थोड़ा बनाइएगा अगर क्वेश्चन पूछ दे तो। टंगस्टन का तंतु, ये फिलामेंट होता है टंगस्टन का। चलिए आगे बढ़ते हैं। और इस बल्ब में कौन सा गैस भरा जाता है, तो अक्रिय गैस भरा जाता है, आप लोग जानते होंगे। आगे बढ़ते हैं। निकट दृष्टि दोष क्या है, इसे दूर करने के लिए हम किस लेंस का व्यवहार करते हैं। तो निकट दृष्टि दोष, जब आंखों से केवल पास की वस्तु स्पष्ट रूप से दिखाई देती है और दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती या धुंधली दिखाई देती है, तो इसे निकट दृष्टि दोष कहते हैं। ठीक है, निकट दृष्टि दोष नाम से ही क्लियर है। निकट दृष्टि दोष ये नाम सुनकर लग रहा होगा कि निकट की दृष्टि में दोष होगा, लेकिन नहीं, निकट दृष्टि दोष में निकट यानी कि नज़दीक की वस्तु एकदम साफ साफ और क्लियर दिखाई देती है, लेकिन दूर की वस्तु धुंधला या फिर दिखाई नहीं देती है, यानी कि दूर की दृष्टि में दोष होता है निकट दृष्टि दोष में। यानी कि निकट दृष्टि दोष में नज़दीक की वस्तु साफ साफ लेकिन दूर की वस्तु साफ नहीं दिखाई देती है, याद रखना है।
उल्टा है, नाम का उल्टा। निकट दृष्टि दोष में लग रहा है कि निकट में नज़दीक की वस्तु नहीं दिखाई दे रही होगी, जबकि ऐसा नहीं है। नज़दीक नज़दीक की वस्तु एकदम साफ साफ दिखाई देती है, दूर की वस्तु में प्रॉब्लम होता है, उसमें धुंधला दिखाई देता है वस्तु, ठीक है। तो दोष उत्पन्न होने के कारण यह है कि नेत्र लेंस की वक्रता का अधिक होना और दूसरा कारण नेत्र गोलक का लंबा हो जाना, ये दो कारण है। और निकट दृष्टि दोष दूर करना है तो क्या करना होगा, नेत्र गोलक लंबा होने का कारण आंख का लेंस दूर के वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के सामने बनाता है और दूर की वस्तु को आंख साफ-साफ नहीं देख पाती है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, जैसा कि यहाँ पर फिगर में भी बताकर दिखा दिया गया है, यहाँ पर फिगर में बना दिया गया है कि अवतल लेंस द्वारा निवारित निकट दृष्टि दोष। हाँ, यहाँ पर लिखा तो नहीं गया है बट हाँ इसको जरा मैं पढ़ देती हूँ। लेकिन नज़दीक की वस्तु को साफ साफ देख पाती, इस दृष्टि दोष को निकट दृष्टि दोष कहा जाता है। इस दृष्टि दोष को दूर करने के लिए उचित फोकस दूरी के अवतल लेंस का व्यवहार किया जाता है। यहाँ निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए कौन से लेंस का व्यवहार किया जाता है, तो अवतल लेंस। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है केमिस्ट्री का। सबसे पहला सवाल कि इथाइल अल्कोहल का संरचना सूत्र लिखें। इथाइल अल्कोहल का अणु सूत्र देख लीजिए, C two H five O H होता है। अब इससे आप लोग संरचना सूत्र बना सकते हैं। तो यहाँ पर बता दिया गया है सी टू यानी कि कार्बन दो है तो दो कार्बन लिख दिया गया। और आप लोग जानते हैं चार कार्बन का चार सहसंयोजी बंध होता है। तो पहला ये जो दोनों कार्बन है तो पहला बंध एक दूसरे से बना लेंगे, कार्बन कार्बन हो गया। अब इस कार्बन का तीन बंध खुला हुआ है तो ये कार्बन अपने तीन बंध से हाइड्रोजन को जोड़ लेता है, ठीक है, हाइड्रोजन जुड़ गया। और इस कार्बन का दो बंध से हाइड्रोजन तो जुड़े रहते हैं, एक बंध से ऑक्सीजन और इस ऑक्सीजन का एक बंध खुला रहता है जो कि हाइड्रोजन से जुड़ा रहता है। तो इस तरह C two H five O H ये हो गया इथाइल अल्कोहल का संरचना सूत्र। आगे बढ़ते हैं, ब्यूटेनोन एवं एथेनोइक अम्ल के संरचना सूत्र लिखें। ब्यूटेनोन का रासायनिक सूत्र ये है और इस हिसाब से आप लोग संरचना सूत्र तो बना ही सकते हैं, ठीक है, ये हो गया। आगे बढ़ते हैं, एथेनॉइक अम्ल का रासायनिक सूत्र ये है और इसके हिसाब से इसका संरचना सूत्र ये रहा। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, कुछ आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है तो इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लोहा की वस्तुओं का जस्तीकरण क्यों किया जाता है? तो आंसर में है कि लोहे की वस्तुओं को वायु में छोड़ देने पर आर्द्रता के चलते उपचयन अभिक्रिया होती है और लोहे पर जंग लग जाता है। ऐसी अवस्था में लोहे की वस्तुओं का जस्तीकरण किया जाता है ताकि यह संरचन संरच संक्षारित होने से बच जाए। जस्तीकरण करने से लोहा पर जंग लग जंग नहीं लगता है और यही संक्षारित होने से बच जाता है। देखिए यहाँ पर ज़रा मैं आप लोगों को समझा दूँ, लोहे की वस्तुओं को वायु में छोड़ देने पर होता ये है, हवा में अगर लोहे की वस्तु को छोड़ दिया जाए तो आर्द्रता, नमी वगैरह के कारण उपचयन अभिक्रिया हो जाती है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया, और लोहे पर जंग लगना स्टार्ट हो जाता है। लेकिन ऐसी अवस्था में हमें क्या करना चाहिए, लोहे की वस्तुओं पर जस्ता का लेप लगा देना चाहिए, यानी कि जस्तीकरण कर देना चाहिए। इस तरह होगा ये है कि लोहा पर जंग नहीं लगेगा। जब आप लोग जस्तीकरण कर देंगे, लोहे पर जस्ता का लेप चढ़ा देंगे तो लोहे पर जंग नहीं लगता है और संक्षारित होने से बचाया जा सकता है लोहे को। तो ये बात है। आगे बढ़ते हैं, बेकिंग पाउडर क्या है? Answer में लिखा हुआ है कि सोडियम क्लोराइड विलयन तथा कार्बन डाइऑक्साइड एवं अमोनिया गैस जैसे कच्चे पदार्थ से बेकिंग सोडा का निर्माण किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर सूत्र भी दे दिया है, N A C L sodium chloride plus H two O plus C O two carbon dioxide plus N H three और डैश N H three C L और N H C O three. तो इस तरह इसका उपयोग सोडा अम्ल अग्निशामक के निर्माण में होता है। संयोजन अभिक्रिया क्या है? ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एकल उत्पादक का निर्माण, एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं, उसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर, रिएक्टेंट मिलकर क्या करते हैं, सिर्फ एक, सिर्फ एक उत्पाद यानी कि प्रोडक्ट बनाते हैं, वह उस अभिक्रिया को कहते हैं संयोजन अभिक्रिया। नाम से ही क्लियर है ना, संयोजन अभिक्रिया यानी कि जिस अभिक्रिया में रिएक्टेंट संयोजित होकर एक एकल उत्पाद देते हैं, यानी कि सिर्फ एक प्रोडक्ट देते हैं, उसे कहते हैं संयोजन अभिक्रिया। मतलब दो या दो से अभिकारक, दो से दो या फिर दो से ज़्यादा अभिकारक रहते हैं रिएक्टेंट, अभिक्रिया में भाग लेने वाले ढेर सारे तत्व हो सकते हैं, दो या दो से ज़्यादा अभिकारक हो सकते हैं, लेकिन जब प्रोडक्ट बनेगा तो सिर्फ एक ही बनेगा, तो इसको कहते हैं हम लोग संयोजन अभिक्रिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्लास्टर ऑफ पेरिस को आर्द्रता से दूर रखना क्यों आवश्यक है, इसकी व्याख्या करें। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। यह आर्द्रता के साथ तेजी से संयोग करता है। यह 10 से 15 मिनट में कड़े ठोस में बदल जाता है, अतः इसे आर्द्रता से दूर रखना आवश्यक है। आर्द्रता में छोड़ देने पर जिप्सम बन जाता है, जैसे कि यहाँ पर दिखा दिया गया है सूत्र के माध्यम से formula C A S O four one by two H two O plus one पूर्णांक one by two H two O और डैश देकर C A S O four two H two O, ये हो गया आप लोगों का फॉर्मूला। आगे बढ़ते हैं, निम्न अभिक्रिया के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए। ऑप्शन, यहाँ पर ऑप्शन नहीं है, सॉरी। निम्न अभिक्रिया के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखना है, बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन। तो यहाँ पर दो क्वेश्चन है। ए में है zinc plus silver nitrate arrow zinc nitrate plus silver, उसके बाद से बी में है सोडियम प्लस जल, फिर arrow sodium hydroxide plus hydrogen. तो इसका Answer देखिए लिखा हुआ है ए का zinc plus silver nitrate arrow है और फिर जिंक नाइट्रेट प्लस सिल्वर बना है, तो इसको बैलेंस करना है, संतुलित करना है। तो देखिए संतुलित करके यहाँ पर दिखा दिया गया है Z N plus two A G N O three arrow है, Z N N O three plus two A G, ये बैलेंस केमिकल रिएक्शन है। उसी तरह बी का भी बैलेंस कर दिया गया है, यानी कि संतुलित कर दिया गया है, two N A plus two H two O arrow two N A O H plus H two. तो ये है आप लोग का संतुलित रासायनिक समीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन कि सोडियम कार्बोनेट का जलीय विलयन क्षारीय होता है क्यों? सोडियम क्लोराइड का जो जलीय विलयन होता है वो क्षारीय होता है क्यों? सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन में OH माइनस आयन की सांद्रता H प्लस आयन की अपेक्षा अधिक होती है, अतः इसका जलीय विलयन क्षारीय होता है। ठीक है, ये एक एकदम आसान सा आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्लास्टर ऑफ पेरिस की जल के साथ अभिक्रिया के लिए समीकरण दे। प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है ना, इसके साथ मतलब जल की अभिक्रिया करवाना है और फिर इसका समीकरण देना है। तो देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर समीकरण दे दिया गया है, C A S O four two H two O, ये हो गया आप लोग का प्लास्टर ऑफ पेरिस और इसकी अभिक्रिया जल के साथ थ्री एच टू ओ के साथ करवाई गई है। मिला क्या है? जिप्सम मिला है, two A C A two A C sorry two C A S O four और टू एच टू ओ, ये है आप लोगों का जिप्सम। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि अम्ल का जलीय विलयन क्यों विद्युत का चालन करता है? अम्ल का जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन यानी कि एस एच प्लस आयन बनते हैं, जिसके कारण विद्युत का चालन करता है। बिल्कुल सही बात है। अम्ल का जितना भी जलीय विलयन रहेगा ना, उसमें एच प्लस आयन रहेगा, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। और एच प्लस आयन रहेगा तो विद्युत का तो चालन करेगा ही। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे बढ़ते हैं। जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट में डुबाया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है? यहाँ पर पहले समीकरण दिया गया है, एफ ई सॉलिड जो है और सी यू एस ओ फोर ये एक्वस यानी कि जलीय विलयन है, arrow F E S O four plus C U यानी कि ठोस बन जाता है सॉलिड। तो इस अभिक्रिया में एफ ई फेरस यानी कि आयरन को सी यू एस ओ फोर यानी कि कॉपर सल्फेट के विलयन में विलयन से सी यू को विस्थापित कर दिया गया और सी यू एस ओ फोर से F E S O four में परिवर्तन से कॉपर सल्फेट का नीला रंग मलिन पड़ जाता है और लोहे की कील F E S O four लवण में परिवर्तित हो जाता है, जिससे कील का रंग भूरा हो जाता है। होता यह है कि एफ ई यानी कि आयरन लोहे की कील को जब सी यू एस ओ फोर यानी कि कॉपर सल्फेट के विलयन में डाला जाता है ना, तो होता यह है कि कॉपर को फेरस यानी कि आयरन विस्थापित कर देता है और F E S O four बन जाता है और फिर ये जो कॉपर है ये अलग हो जाता है और इसी वजह से लोहे की कील F E S O four लवण में परिवर्तित हो जाती है, जिससे कील का रंग भूरा हो जाता है। यही बात होती है। आगे बढ़ते हैं।
वियोजन अभिक्रिया एवं संयोजन अभिक्रिया के लिए एक एक समीकरण लिखिए। वियोजन अभिक्रिया में एकल अभिकारक टूटकर एक से अधिक छोटे छोटे उत्पाद बनाते हैं, जैसे C A S O C A C O three plus H two O, C A O plus C O two. संयोजन अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर उत्पाद का निर्माण करते हैं, जैसे C A O H two, C A O plus H two O और सिर्फ एकल उत्पाद यानी कि एक प्रोडक्ट बना सी ए ओ एच टू। और यह वियोजन अभिक्रिया संयोजन अभिक्रिया के विपरीत होती है, यानी कि संयोजन और वियोजन एक दूसरे के विपरीत होते हैं। संयोजन मतलब ढेर सारे अभिकारक संयोजित होकर सिर्फ एक प्रोडक्ट दे, मतलब अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारक तत्व बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, दो या दो से ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन प्रोडक्ट तो सिर्फ एक ही मिलेगा, उत्पाद कितना मिलेगा, ओनली वन। लेकिन वियोजन अभिक्रिया संयोजित अभिक्रिया संयोजन अभिक्रिया के का ठीक उल्टा होता है। वियोजन जो अभिक्रिया होता है यो ये क्या होता है, संयोजन अभिक्रिया के ठीक उल्टा होता है। वियोजन अभिक्रिया में कोई एक अभिकारक होता है, अभिक्रिया में भाग लेने वाला जो अभिकारक होता है सिर्फ एक होता है, लेकिन इससे जो हमें प्रोडक्ट मिलता है वो दो या फिर दो से ज़्यादा होता है। ठीक है, तो वियोजन और संयोजन एक दूसरे के विपरीत है। आगे बढ़ते हैं, धोबिया सोडा एवं बेकिंग सोडा में अंतर स्पष्ट करें। देखिए, धोबिया सोडा का उपयोग कपड़ा धोने में किया जाता है, जबकि बेकिंग सोडा का उपयोग कपड़ा, कागज़ एवं चपड़ा चमड़ा उद्योगों में किया जाता है। ये पहला अंतर हो गया। दूसरा अंतर क्या है, धोबिया सोडा से जल की कठोरता दूर की जाती है, जबकि बेकिंग सोडा का उपयोग अग्निशामक में किया जाता है। तीसरा अंतर यह है कि धोबिया सोडा का उपयोग कांच, साबुन एवं कागज को कागज़ के उद्योग में होता है, जबकि बेकिंग सोडा के इस्तेमाल से पेट की अम्लीयता दूर होती है। ये बात है। आगे बढ़ते हैं, ऊष्माक्षेपी एवं ऊष्माशोषी अभिक्रिया क्या है, उदाहरण दीजिए। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया ऐसी अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा निकलती है, उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। जैसे कि मीथेन दहन की अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, C H four plus two O two arrow है C O two plus two H two O plus ऊर्जा, ये आठ सौ अस्सी पॉइंट फोर के जे मोल। तो ये जो है ना, जिस अभिक्रिया से हमें ऊष्मा मिले, यानी कि जिस अभिक्रिया से ऊष्मा उत्पन्न हो, हीट निकले, उसे कहते हैं हम लोग ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। और ऊष्माशोषी अभिक्रिया वैसी अभिक्रिया होती है जिसमें ऊष्मा का अवशोषण होता है, यानी कि ऊष्मा को अवशोषित किया जाता है, उस अभिक्रिया को कहते हैं हम लोग ऊष्माशोषी अभिक्रिया, यानी कि जिसमें ऊष्मा का शोषण हो, शोषित किया जाए, अवशोषित किया जाए। जैसे कि बेरियम डाइऑक्साइड तथा अमोनियम थायोसाइनेट की अभिक्रिया ऊष्माशोषी अभिक्रिया है। यह है बेरियम डाइऑक्साइड B A O H two eight H two O plus two N H four S C N, ये अमोनियम थायोसाइनाइड है और इसकी अभिक्रिया कराया गया है तो उष्मा की ज़रूरत लगती है, मतलब उष्मा का अवशोषण होता है। तो ये हो गया। उष्माक्षेपी याद रखिएगा जिसमें उष्मा का क्षेपण हो यानी कि उष्मा निकले, और उष्मा शोषी जिसमें उष्मा का शोषण हो यानी कि उष्मा को अवशोषित किया जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या है? उदासीनीकरण अभिक्रिया यह अम्ल तथा क्षारक के बीच होने वाली अभिक्रिया है जिसमें लवण तथा जल बनता है। नॉर्मली उदासीनीकरण अभिक्रिया एक, एकदम आसान होता है समझना, दो उदाहरण भी देना है। उदासीनीकरण अभिक्रिया वैसा अभिक्रिया जिसमें अम्ल तथा क्षारक के बीच, उदासीनीकरण अभिक्रिया सिर्फ अम्ल और क्षारक के बीच होता है। और जब अम्ल और क्षारक यानी कि क्षारक का एक और नाम है, क्या नाम है क्षारक का? हम्म भस्म। तो अम्ल और जब भस्म के बीच अभिक्रिया होती है तो सिर्फ लवण और जल बनता है, तो इस तरह की अभिक्रिया को कहते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया। जैसे कि एच सी एल एक अम्ल है और एन ए ओ एच एक क्षारक यानी कि भस्म है। जब अम्ल और भस्म के बीच अभिक्रिया कराई गई तो एन ए सी एल यानी कि हमें एक लवण मिला और एच टू ओ यानी कि जल मिला। तो देख रहे हैं जब अम्ल की अभिक्रिया भस्म के साथ कराई जा रही है तो लवण तथा जल मिल रहा है, यानी कि अभिक्रिया क्या कहलाएगी? उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाएगी। ये पहला एग्जाम्पल हो गया। दूसरा एग्जाम्पल ये रहा, H two S O four sulphuric अम्ल है और टू एन ए ओ एच है, इसकी अभिक्रिया कराई जा रही है तो N A two S O four और जल मिल रहा है जो कि लवण है। N A two S O four sodium sulphate जो कि लवण है और जल, ये दोनों मिल रहा है। तो ये हो गया आप लोगों का उदासीनीकरण अभिक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि यशद लेपन किसे कहते हैं। लोहे एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए इस पर जस्ते की एक परत चढ़, एक मिनट चढ़ा देते हैं। हाँ, लोहे एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए इस पर जस्ते की एक परत चढ़ा देते हैं, यही विधि यशद लेपन कहलाती है। बिल्कुल सही बात है। लोहे और इस्पात को जंग लगने से बचाने के लिए हम क्या करते हैं, जस्ते की परत चढ़ा देते हैं, जिंक की परत चढ़ा देते हैं, और यही विधि चढ़ाने की विधि क्या कहलाती है, यशद लेपन कहलाती है। एकदम आसान है। आगे बढ़ते हैं। प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या है, ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन और बार बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि वैसी अभिक्रिया जिसमें किसी यौगिक में उपस्थित किसी तत्व का प्रतिस्थापन दूसरे तत्व द्वारा होता है उसे प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल लेकर समझते हैं, two N A plus two H two O arrow two N A O H और फिर एच टू। तो देख रहे हैं यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर हुआ ये कि इसमें इस अभिक्रिया में किसी यौगिक में उपस्थित किसी तत्व का प्रतिस्थापन ये जो है ना टू एच टू ओ में एच टू का प्रतिस्थापन कर दिया गया, यानी कि ये जो एन ए है ये क्या की, ये क्या किया कि एच टू को अलग हटा दिया और खुद मतलब एच टू को प्रतिस्थापित कर यानी कि हटाकर खुद एच टू के जगह लग गया और टू एन ए ओ एच बन गया और एच टू को प्रतिस्थापित कर दिया, हटा दिया। यानी कि जब एक तत्व यौगिक के किसी दूसरे तत्व को हटाकर प्रतिस्थापित करके खुद वहां पर लग जाए और नया एक प्रोडक्ट दे, उसी को कहते हैं हम लोग प्रतिस्थापन अभिक्रिया। देख रहे हैं टू एन ए है और टू एच टू ओ, दोनों की अभिक्रिया कराई गई तो एन ए जो है ना टू एन ए ये एच टू को प्रतिस्थापित कर दिया, हटा दिया और खुद ओ के साथ जुड़ गया, टू एन ए ओ एच बना दिया और एच टू ये अलग हो गया। तो इस तरह की अभिक्रिया को क्या कहते हैं, प्रतिस्थापन अभिक्रिया। आगे बढ़ते हैं, ये तो हर साल पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको याद कर लीजिए। देखिए, जिप्सम को 373 डिग्री केल्विन पर गर्म करने पर या जल के अणुओं का त्याग कर कैल्शियम सल्फेट अर्धहाइड्रेट बनाता है, C S O four one by two H two O ये बनाता है जिप्सम को जब 373 डिग्री केल्विन पर गर्म किया जाता है तो। और इसका यहाँ पर देखिए फार्मूला भी लिख दिया गया है, C S O four two H two O और यहाँ पर है देखो तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर गर्म करने पर उष्मा देने पर C S O four one by two H two O और plus three by two H two O. इसका उपयोग कहाँ होता है तो देखिए इसका उपयोग डॉक्टर टूटी हुई हड्डियों को सही जगह पर स्थिर रखने के लिए इसका उपयोग करता है। आप लोग देखे होंगे कि अगर खेलते समय या फिर कोई भी काम करते दौरान हड्डी वगैरह टूट जाता है तो डॉक्टर जो है ना प्लास्टर करता है, तो वो और कोई चीज़ मतलब वो जो प्लास्टर करता है वो और कोई नहीं प्लास्टर ऑफ पेरिस ही होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस से ही हड्डियों को सही जगह पर स्थिर रखने की रखने के लिए उपयोग में लाता है डॉक्टर। तो याद रखना है प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज़ कहाँ होता है तो टूटी हुई हड्डियों को सही जगह पर स्थिर रखने के लिए, ठीक है। और प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज़ होता है खिलौना बनाने में, देखते हैं आप लोग खिलौना वगैरह बनाया जाता है या फिर मूर्ति वगैरह बनाया जाता है तो उसमें भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज़ किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्लेटिनम, सोना एवं चांदी का उपयोग आभूषण बनाने में किया जाता है क्यों? तो देखिए प्लेटिनम, सोना एवं चांदी का उपयोग आभूषण बनाने में किया जाता है क्योंकि ये धातुएं आसानी से संक्षारित नहीं होती। ये जो तीनों धातुएं हैं ये आसानी से, इन पर जंग नहीं लगता है, ये आसानी से संक्षारित नहीं होती है, यही बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम जो है, एल्यूमिनियम अत्यंत क्रियाशील धातु है, फिर भी इसका उपयोग खाना बनाने वाले बर्तन बनाने में क्यों करते हैं? एल्यूमिनियम जो है वो अत्यंत क्रियाशील धातु है, फिर भी इसका उपयोग खाना बनाने वाला जो होता है वो बर्तन बनाने में क्यों करता है? तो देखिए एल्यूमिनियम से बनी वस्तुएं संक्षारित नहीं होती है, इसलिए इसका उपयोग खाना बनाने वाला बर्तन बनाने में करते हैं। एल्यूमिनियम की जो वस्तु होती है, एल्यूमिनियम से बनी वस्तु, वो संक्षारित यानी कि उन पर जंग नहीं लगता है, जिसके वजह से इसका उपयोग खाना बनाने वाले बर्तन में होता है। आगे बढ़ते हैं, समावयता किसे कहते हैं, उदाहरण दें। वे कार्बन यौगिक जिनके अणुसूत्र समान होते हैं लेकिन भौतिक और रासायनिक गुण भिन्न भिन्न होते हैं, ऐसी घटना समावयता कहलाती है। याद रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा गया है बहुत बार। वे कार्बनिक यौगिक जिनके अणुसूत्र तो समान होते हैं लेकिन भौतिक एवं रासायनिक गुण भिन्न भिन्न होते हैं, ऐसी घटना समावयता कहलाती है। उदाहरण देखिए, सी टू एच सिक्स ओ के दो समावयी एथिल अल्कोहल और डाइमेथिक ईथर होंगे, C H three C H two O H तथा C H three O C H three. तो ये है। अब देखिए, साबुन एवं अपमार्जक में अंतर बताना है, बहुत ही आसान सा अंतर है। ये हो गया साबुन और ये हो गया अपमार्जक। सबसे पहला अंतर साबुन और अपमार्जक में कि साबुन जो है ये सोडियम तथा पोटेशियम के उच्च वसीय अम्लों के लवणों से बनते हैं, जिनके वसीय अम्लों में 16 से 18 कार्बन परमाणु होते हैं। और अपमार्जक ये लंबी श्रृंखला वा-, लंबी श्रृंखला वाले बेंजीन सल्फोनिक अम्ल के सोडियम लवण या लंबी श्रेणी वाले अल्कोहल हाइड्रोजन सल्फेट के सोडियम लवण होते हैं। ठीक है, ये दोनों में पहला अंतर हुआ। दूसरा अंतर कि साबुन जिसका रासायनिक संरचना सी पंद्रह एच इकतीस C double O N A, C सत्रह एच पैंतीस C double O N A आदि है, ये साबुन का रासायनिक संरचना है। जबकि अपमार्जक का आप लोग देख सकते हैं, ये है पहला रासायनिक संरचना और ये है दूसरा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ब्लीचिंग पाउडर बनाने की विधि एवं उपयोगिता लिखें। तो देखिए, शुष्क बुझे हुए चूने सी ए ओ एच टू को 40 डिग्री सेल्सियस तक गर्म कर उसके ऊपर क्लोरीन गैस प्रवाहित करने पर विरंजक चूर्ण प्राप्त होता है। यहाँ पर फॉर्मूला भी लिख दिया गया है, C A O O H two plus C L two chlorine, ठीक है, और डैश देकर सी ए ओ सी एल फिर सी एल है और एच टू, ये आप लोगों को प्राप्त हो गया विरंजक चूर्ण। ठीक है, इसका उपयोग होता है कीटाणुनाशक के रूप में और कागज़ एवं कपड़ों के विरंजन में। हो गया इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं, विरंजक चूर्ण क्या है, इसका रासायनिक नाम, सूत्र एवं उपयोग बताएं। तो देखिए, विरंजक चूर्ण यानी कि ब्लीचिंग पाउडर, यह कैल्शियम का यौगिक है जिसका रासायनिक नाम कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड है तथा इसका सूत्र C A O C L C L है, या फिर इसको हम इस तरह से भी पढ़ सकते हैं C A O C L two. इसका उपयोग होता है कीटाणुनाशक के रूप में, कागज़ एवं कपड़ों के विरंजन में और क्लोरीन, क्लोरोफॉर्म आदि बनाने में।
तो यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पीत क्या है, मनुष्य के पाचन में इसका क्या महत्व है। तो इसका आंसर होगा पीत यकृत ग्रंथि से स्रावित होने वाला द्रव्य है। बोले तो पीत भी क्या करता है, भोजन पाचन में मदद करता है, इसलिए ये क्या है, छोटी आंत में भोजन के पाचन में मदद करता है। मनुष्य की पाचन क्रिया में इसका निम्नलिखित महत्व है। अगर डाइजेशन सिस्टम की अगर बात करें तो डाइजेशन सिस्टम में एक, यह एक ऐसा प्रोसेस है जो डाइजेस्ट करने में काफ़ी मदद करता है। तो देखिए ये किस किस तरीके से मदद करता है। तो पहला है कि पित्त आमाशय से ग्रहणी में आए अम्लीय काइम की अम्लीयता को नष्ट कर उसे क्षारीय बना देता है ताकि अग्नाशयी रस के एंजाइम उस पर क्रिया कर सके। मतलब बोले तो अगर मान लीजिए कि आमाशय से अगर भोजन ग्रहणी में पहुंचता है और उसमें थोड़ा बहुत भी अगर अम्लीयता की असर है तो वो क्या करता है, अम्लीयता को नष्ट करके क्षारीय में बदल देता है। और दूसरा इसका क्या कार्य है कि पित्त भोजन में वसा के बड़े कण को सूक्ष्म कण में तोड़ने में मदद करता है। यानी कि पित्त भोजन में वसा के बड़े कण, यानी अगर मान लीजिए कि पित्त जो है ना जब ग्रहणी में पहुंचता है तो भोजन के साथ साथ वसा के अगर छोटे छोटे जो कण भी होते हैं और माने जो मान लीजिए कि उसके हिसाब से जो अगर बड़े कण होते हैं ना तो उस सूक्ष्म कण उसे क्या करते हैं, उसे सूक्ष्म कण में तोड़ने का ये हेल्प करता है, ठीक है ना, मदद करता है, ताकि लाइपेज एंजाइम उस पर क्रिया कर वसा अम्ल एवं ग्लिसरॉल में परिवर्तित कर सके। इस प्रकार वसा के पाचन में पित्त का महत्व है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वो कितना इंपॉर्टेंट है। मतलब जितना भी क्वेश्चन कराया जाएगा, कराया जा रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तेईस है। देखिए क्वेश्चन नंबर इधर उधर हो सकता है, बट जो इंपॉर्टेंट है उसी को स्कैन करके आप तक पहुंचाने की कोशिश किया गया है। तो इसलिए ये सारे क्वेश्चन को आप अपने दिमाग में फिट कर लीजिएगा ताकि एग्जाम में अगर कोई भी क्वेश्चन इसमें से आ जाए तो आप छोड़ेंगे नहीं। सजीवों के मुख्य चार लक्षण लिखिए, इसको तो मस्ट भी वी आई लिख लीजिएगा, मस्ट भी वी आई बोले तो एकदम जो है ना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है जी। देखिए इसका आंसर क्या है, मनुष्य के आ, क्या है, सजीव होने का लक्षण है, ठीक है। तो देखिए उत्तर, सजीवों के मुख्य चार लक्षण निम्नांकित है। ये आपसे ऑब्जेक्टिव में भी पूछ लेता है, लेकिन फिलहाल अभी दो नंबर या तीन नंबर में अगर पूछता है तो आप लोग इसी तरह लिखेंगे, सजीवों के मुख्य चार लक्षण निम्नलिखित है या निम्नांकित है। पहला है पोषण, दूसरा है श्वसन, तीसरा है प्रजनन और चौथा है वृद्धि एवं विकास। यानी कि सजीवों का ये लक्षण है, ठीक है ना। वो पोषण तो जरूर करेगा, श्वसन भी करेगा, ठीक है ना, प्रजनन भी करेगा और वृद्धि एवं विकास करेगा, ये सजीव का लक्षण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, हमारे आमाशय में अम्ल की क्या भूमिका है, बताइएगा एचसीएल की क्या भूमिका है, ठीक है ना। तो सिर्फ अगर लिख देते हैं ना कि हमारे आमाशय में अम्ल की भूमिका है कि भोजन में आए नष्ट बैक्टीरिया, सॉरी बैक्टीरिया को नष्ट करता है, या भोजन में आए खराब तरह के जो आ, मतलब कीटाणु होते हैं उसको ये नष्ट करता है, तो सिर्फ इतना लिख देने से नहीं होता है, देखिए उसको सजा कर लिखना पड़ता है, इसलिए मैं आपके पास आंसर को भी रख रहा हूँ। देखिएगा पाचक रस आमाशय में एचसीएल पाया जाता है, ठीक है ना, जो निष्क्रिय पेप्सिनोजेन को सक्रिय पेप्सिन नामक एंजाइम में बदल देता है। पेप्सिन भोजन के प्रोटीन पर कार्य कर उसे पेप्टोन में बदल देता है। एचसीएल भोजन के साथ आने वाले बैक्टीरिया को नष्ट कर देता है। देखिए ना अभी मैंने जो कहा, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो देखिए अब ये तीन नंबर में पूछेगा ना तब आप इतना लिखिएगा, अगर दो नंबर का पूछेगा ना तब यहाँ से लिखिएगा, ध्यान से समझ लीजिए। देखिए अगर दो नंबर का पूछेगा तो यहाँ से लिखिएगा, एचसीएल भोजन के साथ आने वाले बैक्टीरिया को नष्ट कर देता है। इसके अतिरिक्त गैस्ट्रिक लाइपेज एंजाइम भी पाचक रस में होता है जो वसा के आंशिक पाचन में मदद करता है। तो दो नंबर का अगर पूछेगा तो यहाँ से यहाँ तक लिख सकते हैं, या लिख सकते हैं कि आमाशय में अम्ल की भूमिका है कि भोजन में आने वाले बैक्टीरिया को नष्ट करता है, माने खराब तरह के जो बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ से आप दो नंबर का लिख सकते हैं, अगर तीन नंबर का पूछेगा तो आप यहाँ से लेकर के यहाँ तक लिख सकते हैं। तो ये रहा आपका क्वेश्चन। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन चौबीस नंबर है, मनुष्य में होने वाले लैंगिक संचारित रोगों के नाम लिखिए। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, मतलब दो हज़ार अठारह में भी पूछा था, ठीक है ना, और 2014 में भी पूछा था। मतलब कि समझिए तो 2012 से 2022 के बीच में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहा है वही मैं स्कैन करके आप तक रखा हूं। और इस क्वेश्चन को बहुत हल्का में नहीं लीजिएगा, ये बहुत ही ज़बरदस्त और मस्ट वीवीआई है और इसको आप अपने दिमाग में फिट कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि मनुष्य में होने वाले लैंगिक संचारित रोग, संचारित रोग समझते हैं ना, जो एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलता है, ठीक है ना। तो इसका उत्तर हो जाएगा लैंगिक संचारित रोग, जैसे कि एड्स हो सकता है, ठीक है ना, क्लेमाइडियोसिस हो सकता है, जेनाइटल हर्पिस हो सकता है, जेनाइटल वार्ट्स हो सकता है, गोनोरिया हो सकता है, सिफिलिस हो सकता है, हेपेटाइटिस बी हो सकता है। जो क्या होता है, संचारित रोग है, ठीक है ना, जो एक इंसान से दूसरे इंसान में बहुत आसानी से फैलता है और ये बहुत ही खतरनाक रोग होता है जी, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन जरा देखिए, समजात अंगों से आप क्या समझते हैं, उदाहरण दें, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर इसका आंसर समझ लीजिए। पौधों और प्राणियों के वे अंग जिनकी आधारभूत रचना एवं समान होती है पर उनकी कार्य भिन्न भिन्न होते हैं। तो देखिएगा पौधे हो चाहे प्राणी हो, ठीक है ना, पौधा हो या प्राणी हो, नो प्रॉब्लम, अगर उनकी आधारभूत रचना समान हो, ठीक है ना, अगर एक पौधा है, ठीक है ना, और दूसरा भी पौधा है, अगर इसका डिजाइन और इसका डिजाइन सेम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये क्या है, समजात अंग कहलाएंगे। अगर कोई प्राणी है, कोई जानवर है, कोई जीव है, नो प्रॉब्लम, अगर एक समान संरचना के हैं तो ये समजात अंग के कहलाएंगे, पर उनके कार्य भिन्न भिन्न होते हैं। अब मान लीजिए कि भले कार्य अलग अलग हो लेकिन उनके अंग जो है ना एक जैसे हो, तो उनको हम समजात अंग कहते हैं, उन्हें समजात अंग कहलाते हैं। जैसे पंछियों के पंख और मनुष्य की भुजाएं, कुत्ते की, ठीक है ना, अगली टांगें, ये सभी अंग रचना के आधार पर एक समान है, देखें ना, पर इनका जीवों में कार्य अलग अलग है। अब बताइए कुत्ता कुछ अलग तरीके से कार्य करता है और इंसान कुछ अलग, तो कुत्ता और इंसान में तो फर्क है ना जी। तो भले ही उनकी रचना, उनकी जो अंगों की जो संरचना है वो एक जैसा मिलता जुलता है, ठीक है ना, लेकिन कहीं ना कहीं से उनका कार्य और हम लोग के कार्य में अंतर है, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्सर्जन की परिभाषा दें, उत्सर्जित पदार्थ क्या है। तो यहाँ पर आंसर देखिएगा, सजीवों के शरीर में उपापचय के समय बने हुए या विमुक्त हुए ठोस द्रव अथवा गैसीय अपशिष्टों की जीवधारी के शरीर से बाहर निकलने या त्यागने की क्रिया को उत्सर्जन कहते हैं, ठीक है ना। उत्सर्जन समझिए तो क्या, उसको इंग्लिश में हम जैसे वर्ड का रखेंगे ना, वर्ड जैसे इंग्लिश वर्ड रखेंगे तो आपके दिमाग में आ जाएगा। उत्सर्जन बोलिए तो निकास, थी एग्जिट बोला जाता है, एग्जिट, ठीक है ना, एग्जिट यानी जो चीज़ें मतलब अपशिष्ट पदार्थ के रूप में बाहर निकले ना, उसको हम लोग क्या कहेंगे कि माने बाहर निकलने की प्रक्रिया उत्सर्जन कहलाती है। तो उत्सर्जित पदार्थ क्या है, ठीक है ना, तो यहाँ पर वही चीज़ आंसर है, जरा देखिएगा। सजीवों के शरीर में उपापचय के समय बने हुए या विमुक्त हुए ठोस द्रव अथवा गैसीय अपशिष्टों की जीवधारी के शरीर से बाहर निकलने या त्यागने की क्रिया को उत्सर्जन कहते हैं। देखें ना, मैंने जो कहा एग्जिट यानी बाहर निकलना यानी त्याग करने की क्रिया को क्या कहते हैं, उत्सर्जन कहते हैं। जैसे मल हो सकता है, इंसान जो है ना लेटरिन पखाना वगैरह करता है, वो क्या हो गया, वो अपने उत्सर्जी अंगों से उत्सर्जी पदार्थ का क्या करता है, निष्कासन करता है, ठीक है ना, मैंने बाहर निकलता है। यूरिया हो सकता है, अमोनिया हो सकता है, अमोनिक अम्ल हो सकता है, या ये सब जितने भी है ना ये उत्सर्जी पदार्थ हो सकते हैं, ठीक है ना। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, जंतुओं में रासायनिक समन्वय कैसे होता है। रासायनिक समन्वय सुनिएगा जी, जंतुओं में अंतःस्रावी ग्रंथियाँ, अंतःस्रावी मतलब बोले तो इंडोक्राइन, ठीक है ना, इंडोक्राइन और एक्सोक्राइन, एक अंतःस्रावी होता है एक बहिःस्रावी होता है। यहाँ पर अंतःस्रावी ग्रंथि की बात कर रही, बात किया जा रहा है।
जंतुओं में अंतःस्रावी ग्रंथियां विशेष रसायन उत्पन्न करती हैं, ठीक है ना। ये रसायन या हार्मोन जंतुओं को सूचनाएं संचारित करने के साधन के रूप में प्रयुक्त होते हैं। अधिवृक्क ग्रंथि से स्रावित एड्रिनल हार्मोन सीधा रुधिर में स्रावित होता है और शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंच जाता है। ऊतकों में विशिष्ट गुण होते हैं जो अपने लिए आवश्यक हार्मोन को पहचान कर उनका उपयोग बाहरी या भीतरी स्तर पर करते हैं। विशिष्टीकरण कार्यों को करने वाले अंगों से समन्वय कर ये हार्मोन अपना विशिष्ट प्रभाव दिखा देते हैं। आया समझ में? तो ये क्वेश्चन जो है ना, अगर तीन नंबर का पूछता है तब इतना लंबा लिखिएगा, ठीक है ना। अगर दो नंबर का पूछेगा तो जंतुओं में रासायनिक समन्वय कैसे होता है, तो जंतुओं में अंतःस्रावी ग्रंथियां विशेष रसायन उत्पन्न करती है, ये रसायन या हार्मोन जंतु को सूचना संचारित करने के साधन के रूप में प्रयुक्त होते हैं। बस इतना भी लिख देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये दो नंबर में, अगर दो नंबर का पूछे तो सिर्फ इतना लिखिएगा यहाँ से, ठीक है ना। अगर तीन नंबर का पूछे तो यहाँ से यहाँ तक लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर ये रहा, किण्वन क्या है, फर्मेंटेशन बोला जाता है जी इंग्लिश में। इसका समीकरण लिखें तो उत्तर में देखिए, अनाक्सी श्वसन का वह प्रक्रम जो जाइमेज एंजाइम के प्रभाव में होता है तथा जिसमें ग्लूकोज के सरलीकरण के फलस्वरूप एथिल एल्कोहल एवं आ, क्या बोलते हैं ऊर्जा उत्पन्न होती है, किण्वन कहलाता है। जैसे यहाँ पर देखिए ग्लूकोज जो है ना जाइमेज और इसके उपस्थित प्रेजेंटी में टूटा है तो क्या है C two H five O H ethyl alcohol और कार्बन डाइऑक्साइड प्लस ऊर्जा के रूप में टूट रहा है। अब यहाँ पर देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा देख लीजिए, ये ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दो पादप हार्मोन का नाम लिखें, उनके एक एक कार्य लिखें। ये आपसे एकदम, आप इस सवाल को ना एकदम मस्ट भी वी आई, मतलब सब है, सब इंपॉर्टेंट है, लेकिन इस पर थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट समझ करके इसको दिमाग में बैठा लीजिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आने की हंड्रेड परसेंट एकदम हंड्रेड परसेंट संभावना है जी, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिएगा दो पादप हार्मोन का नाम लिखें, उनके एक एक कार्य लिखें। तो पहला है जिब्रेलिन और दूसरा है एब्सिसिक एसिड। तो जिब्रेलिन के कार्य भी लिख देना होगा। यह मुख्यतः एक वृद्धि हार्मोन है जो पूरे पौधे को कोशिका दीर्घन में सहायक होता है, यानी कि उसमें वृद्धि और विकास का काम कराता है। एब्सिसिक एसिड का यह वृद्धि को मंद करता है, यानी वृद्धि को रोक देता है ये, ठीक है ना, तथा फलों एवं पत्तियों को पौधों से अलग कर देता है। अच्छा एक बात बताइए, एब्सिसिक एसिड नहीं रहता तो पौधे के हर टहनियाँ इतना बड़ा बड़ा होते जाता है, इतना बड़ा होते जाता है कि मतलब एक समय के साथ बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है। तो वृद्धि को रोकने वाला भी तो होना चाहिए ना, कोई ना कोई उसमें एक ऐसा हार्मोन होना चाहिए पौधों के अंदर जो एक समय के साथ पौधे की लंबाई को रोक सके, ठीक है। तो इसलिए एब्सिसिक एसिड का काम क्या है, यह वृद्धि को नियंत्रित करता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जरा, यहाँ पर देखिए स्वपोषी पोषण तथा विषमपोषी पोषण में क्या अंतर है। तो स्वपोषी किसको कहते हैं जी? स्वपोषी जो अपना भोजन स्वयं बना करके अपना संश्लेषित करें उसे स्वपोषी कहते हैं। और विषमपोषी किसे कहते हैं? जो दूसरे पर डिपेंड रहता है, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से वो दूसरे पर डिपेंड रहता है और दूसरे के बनाए हुए भोजन को ग्रहण करता है, उसे हम लोग विषमपोषी कहते हैं। और भोजन करने की उस विधि को हम लोग विषमपोषी पोषण कहते हैं। तो चलिए इसका आंसर को भी देख लेते हैं जरा। देखिएगा ऐसे जीव जो अपने भोजन का संश्लेषण स्वयं करते हैं, मैंने तो अभी ही कहा, तथा इसके लिए किसी जीव पर निर्भर नहीं रहते हैं। मैंने जो स्वपोषी पोषण की जो प्रक्रिया होती है ना, ये प्रक्रिया में जो जीव होते हैं वो दूसरे पर निर्भर नहीं रहते, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं और स्वयं संश्लेषण करते हैं, स्वपोषी कहे जाते हैं। और इस प्रकार के पोषण को स्वपोषण कहा जाता है। लेकिन अब अगर बात करें विषम पोषण की, तो विषम पोषण की वह प्रक्रिया जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं संश्लेषित नहीं करता, यानी अपना बना करके खुद नहीं खाता है, अपितु जबकि किसी न किसी रूप से, यानी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से, प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से अन्य स्रोतों से प्राप्त करते हैं। पोषण के इस प्रक्रम को क्या कहते हैं? विषमपोषी पोषण कहते हैं। ये बातें समझ में आ गई। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हार्मोन क्या है भाई? हार्मोन क्या है? दो पादप हार्मोन क्या है। देखिए इस क्वेश्चन को जो है ना, मतलब देखिए इस यहाँ पर क्वेश्चन फिर रिपीट हो गया है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने कहा भी था कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए हार्मोन क्या है, तो पादपों में रसायन पदार्थों की वृद्धि होती है जिससे वे अपने गतिविधियों को नियंत्रण और समन्वय का कार्य करते हैं। यानी पादपों में, ठीक है ना, पादपों में रसायन रसायन के द्वारा, ठीक है ना, उसमें कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन होता है, ठीक है ना, और उसमें भी हार्मोन के कुछ नाम होते हैं, जैसे कि ऑक्सीन हो सकते हैं, जिब्रेलिन्स हो सकते हैं, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है जी? नेक्स्ट क्वेश्चन है स्वपरा स्वपरागण तथा परपरागण में अंतर लिखिए। देखिए अंतर वाला भी क्वेश्चन आपसे पूछ देता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिएगा, स्वपरागण एक ही पुष्प के परागण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र अथवा उसी पौधे के अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र तक पहुँचने की प्रक्रिया होती है। बालसम और सूर्यमुखी में स्वपरागण होता है, ठीक है। एक मिनट, हाँ, और यहाँ पर यदि एक पौधे के पुष्प के परागकणों का प्रकीर्णन दूसरे पौधे पर स्थित पुष्प के वर्तिकाग्र तक हो तो ऐसे परागण को परपरागण कहते हैं, ठीक है ना। अब देखिएगा, अगर नहीं समझ में आएगा तो मैं समझा दे रहा हूँ, देखिएगा समझिए। जैसे मान लीजिए कि एक पौधा है, ठीक है ना, इसके जो पुष्प हैं, इसके मान लीजिए ये पुष्प हैं, तो स्वपरागण में होता क्या है, अगर यह अपना माने अपना जो अगर ये पुष्प जो है ना, ये पुष्प अगर इसी पर अपना सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, अपना जनन की विधि करता है, तो ऐसे इसका अगर कण, ठीक है ना, इसी पर पड़ करके फिर एक नए पौधे का निर्माण करता है, तो इसको स्वपरागण कहते हैं। और परपरागण कहते हैं जो अगर कोई इस पर तितली बैठती है और यह तितली दूसरे पौधे के पुष्प पर जाकर के बैठ जाती है और वहाँ पर जनन की विधि द्वारा अगर नए पौधे का निर्माण होता है तो उसको परपरागण कहते हैं, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पादप में प्रकाशानुवर्तन किस प्रकार होता है? तो देखिएगा, पौधों के प्ररोह तने के ऊपरी भाग तथा पत्तियां प्रकाश की दिशा में गति करते हैं, यानी कि पौधे की पत्तियां, मान लीजिए ये पौधे हैं और इसके ये पत्तियां हैं, अगर ये प्रकाश की ओर अगर ये गति कर रहे हैं, प्रकाश की ओर अगर झुकाव कर रहे हैं, तो इस प्रकार की घटना प्रकाशानुवर्तन कहलाती है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वायवीय तथा अवायवीय, अगर इंग्लिश में बोलें तो एरोबिक और एनारोबिक कहते हैं। तो what is the difference between aerobic and anaerobic, ठीक है ना, रेस्पिरेशन। बोले तो वायवीय तथा अवायवीय श्वसन में क्या अंतर है, कुछ जीवों के नाम लिखिए जिसमें अवायवीय श्वसन होता है। तो देखिए वायवीय श्वसन अवायवीय श्वसन आपके स्क्रीन पर दिख रहा है। पहला है यह श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है जबकि यह नहीं होता है। दूसरा है इसमें ज़्यादा ऊर्जा मुक्त होती है जबकि इसमें कम होती है। इसमें क्या है वायवीय में इस श्वसन में ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है जबकि इसमें आंशिक होता है, यानी थोड़ा बहुत होता है, ठीक है। अब बात करें कि यहाँ पर अवायवीय श्वसन विभिन्न प्रकार के कवक जैसे जीवाणु तथा गुदेदार फलों में भी होता है। अगला प्रश्न है कि तंत्रिका ऊतक कैसे क्रिया करता है, तो आंसर हो जाएगा कि मनुष्य के शरीर में तंत्रिका तंत्र पूरे शरीर को नियंत्रित और समन्वित करता है। यानी तंत्रिका ऊतक कैसे कार्य करता है मनुष्य के अंदर, तो आप डायरेक्ट लिख सकते हैं मनुष्य के शरीर में तंत्रिका तंत्र पूरे शरीर का कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, नियंत्रण और समन्वय के कार्य करता है। यह संवेदी अंगों से उत्तेजना प्राप्त करता है और उसी के अनुसार प्रतिक्रिया करने की आ, क्या करता है, आ, सूचना प्रदान करता है या आ, उसी के अनुसार प्रतिक्रिया करता है। हो गया। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर बहुत ही ज़्यादा मस्ट वीवीआई मतलब very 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 important वाला क्वेश्चन है। प्रकाश संश्लेषण क्या है, इसे रासायनिक समीकरण में व्यक्त करें। तो देखिएगा, पौधे के द्वारा सूर्य से प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल की जल को कार्बोहाइड्रेट का जल से कार्बोहाइड्रेट का निर्माण प्रकाश संश्लेषण कहलाता है। या आप तो वो क्या बोलते हैं, फाइव क्लास में भी इसका आंसर याद किए होंगे, प्रकाश संश्लेषण क्या है। देखिए प्रकाश संश्लेषण एक प्रोसेस का नाम है। क्या है जी, एक प्रोसेस का नाम है। सॉरी एक मिनट मैं यहाँ पर बता दूँ, एक प्रोसेस का नाम है। क्या है, एक प्रोसेस का नाम, प्रोसेस है, ये एक प्रक्रिया है। प्रकाश संश्लेषण क्या है, एक प्रक्रिया है जिसको इंग्लिश में फोटोसिंथेसिस कहते हैं। यानी कि जब पौधा, ठीक है ना, प्रकाश की उपस्थिति में, ठीक है ना, कार्बन डाइऑक्साइड, जल, ठीक है ना, और क्या बोलते हैं, सूर्य से सूर्य का प्रकाश लेकर के अपना भोजन स्वयं बना लेता है, तो बनाने की यह प्रक्रिया क्या कहलाता है, प्रकाश संश्लेषण कहलाता है। और रासायनिक समीकरण के द्वारा अगर व्यक्त करके बताना है तो देख लीजिए यहाँ पर, देखिए कार्बन डाइऑक्साइड लिया है, जल लिया है, क्लोरोफिल जो पौधों के अंदर पाया जाता है, जो जिसको हरा रंग वर्णन कहते हैं, सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में बना रहा है, तो ये क्या प्रोड्यूस कर रहा है, सी बार सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स यानी ग्लूकोज के फॉर्म में, और ऑक्सीजन और थोड़े थोड़ी मात्रा में जल। तो ये प्रोसेस आपको दिखा देना है प्रकाश संश्लेषण क्या है। अगर ये जरूरी नहीं है कि ये जो मैंने जिस तरीके से लिखा है वहीं, मतलब कि अगर आप अपने भाषा में भी अगर आप five six seven eight class तक जो कुछ भी प्रकाश संश्लेषण के बारे में लिखवाया गया होगा आंसर, वो भी आप अपने अपने माध्यम से उसका आंसर दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। और फिर ये समीकरण आपको दिखा देना होगा। टेंथ क्लास में बस यही एगो एक्स्ट्रा कर दिया है जिसे लग रहा है कि ये टेंथ क्लास का क्वेश्चन है, हालांकि ये क्वेश्चन एकदम बच्चों वाली क्वेश्चन है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीस नंबर क्वेश्चन इधर उधर है, आप लोग क्वेश्चन को लेकर के माइंड मत कीजिएगा। परितंत्र में अपमार्जकों की क्या भूमिका है, तो आंसर देखिएगा, परितंत्र में अपघटन द्वारा मृत जीवों के शरीर तथा वर्ज्य पदार्थ में उपस्थित कार्बनिक पदार्थ को अकार्बनिक तत्वों में तोड़कर मुक्त कर देते हैं। गैसीय तत्व ऑक्सीजन अथवा नाइट्रोजन वायुमंडल में चले जाते हैं। परितंत्र में अपमार्जकों की यही भूमिका है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जरा, परितंत्र में अपघटकों की भूमिका बताएं। तो देखिएगा आंसर, परितंत्र में अपघटकों द्वारा अपघटन द्वारा मृत जीवों के शरीर तथा वर्ज्य पदार्थ में उपस्थित कार्बनिक पदार्थों को अकार्बनिक तत्वों में तोड़कर मुक्त कर देते हैं। गैसीय तत्व ऑक्सीजन अथवा नाइट्रोजन वायुमंडल में चले जाते हैं। फिर वही क्वेश्चन एक बार रिपीट हो गया है, but you don't mind, question बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल है कि अमीबा में गति किस भाग से होती है, तो इसका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा कूटपाद से, ठीक है ना। वो अपना जिस तरीके से हम लोग अपना मुंह खोल करके अपना जो है ना भोजन करते हैं, वो लोग अपना कूटपाद खोल करके अपना हर एक गति करता है या भोजन भी करता है, ठीक है ना। अगला सवाल है परिसंचरण तंत्र से आप क्या समझते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिएगा परिसंचरण तंत्र, रुधिर निम्न पदार्थ पदार्थों कम संवहन शरीर के विभिन्न अंगों तक करता है। परिसंचरण तंत्र द्वारा रुधिर शरीर के सभी अंगों तक पहुँचता है। परिसंचरण तंत्र के मुख्य भाग हृदय तथा रुधिर वाहिकाएँ हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जरा, विषमपोषी पोषण से आप क्या समझते हैं, तो अभी थोड़ा देर पहले ही स्वपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण के बारे में हम लोग समझ रहे थे, फिलहाल इसका भी आंसर देख लें। अधिकतर उच्च प्राणी अंतर्ग्रहण की प्रक्रिया द्वारा भोजन ग्रहण करते हैं, अतः विषमपोषी पोषण को जटिल जैव पदार्थों को अंतर्ग्रहण करने तत्पश्चात उसके पाचन एवं अवशोषण से परिभाषित किया जाता है। अमीबा, मेढक एवं मनुष्य इस श्रेणी के उदाहरण हो सकते हैं, ठीक है ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन जरा देख लीजिए, वाष्पोत्सर्जन क्रिया का पौधों के लिए क्या महत्व है? तो आंसर है पौधों में पत्तियों के छिद्रों से जलवाष्प के रूप में जल के बाहर निकलने की क्रिया वाष्पोत्सर्जन कहलाती है। अगर महत्व की बात करें तो यह जल को अवशोषण को नियमित करता है और रसारोहण के प्रति उत्तरदायित्व होता है। और तीसरा है पौधों में तापमान संतुलित रखता है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट देख लीजिए क्योंकि समय बहुत कम है। जाइलम तथा फ्लोएम के पदार्थों के संवहन में दो अंतर लिखें, तो यहाँ पर देख लीजिए आंसर, ठीक है ना। जाइलम वाहिनियों द्वारा जल के साथ साथ अकार्बनिक पदार्थ भूमि से विलयन के रूप में पौधों की जड़ों से पौधों के सभी भागों तथा शिखर तक ले जाते हैं। मतलब जाइलम का काम क्या होता है, जड़ से टहनियों और त, मतलब पौधों के सभी अंगों तक क्या है, नीचे से ऊपर माने सारे खाद्य पदार्थ या पोषक पदार्थ को ले जाने का काम करता है। और फ्लोएम क्या करता है, वाहिनियों द्वारा पौधों के हरे भाग प्रकाश संश्लेषण क्रियाविधि में संश्लेषित कार्बनिक पदार्थ पादप के सभी अंगों से विशेष पोषणीय अंगों में पहुंचा दिया जाता है, ठीक है ना। तो ये देखिए क्या करता है, मान लीजिए जाइलम जो है ना नीचे से जितने भी मिनरल हैं, जो भी पोषक पदार्थ है जो नीचे से ऊपर जाने वाला है पत्तियों तक, अब तो आपको पता है ही है कि पौधों की पत्तियां जो होती हैं ना food factories of the plant बोला जाता है, और वहीं पर प्रकाश संश्लेषण की घटना होती है, वहीं पर भोजन बनता है, और वहीं से, ठीक है ना, क्या करता है फ्लोएम जो है ना सारे जगहों पर ले जाकर के सभी के माने पौधों के सभी अंगों में ले जाकर के पोषक प्रदान करवाता है, मतलब ले जाकर के सारे पोषक को पहुंचाता है, तो फिर पौधे का वृद्धि और विकास होता है, ठीक है ना। तो जाइलम और फ्लोएम का तो समझ ही गए कि जाइलम का कार्य क्या है और फ्लोएम का कार्य क्या है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, धमनी और शिरा में तीन अंतर लिखिए। तो धमनी और शिरा में निम्नलिखित अंतर है, धमनी की भित्ति मोटी जबकि शिरा की भित्ति पतली, और यहाँ पर देखिए धमनी में शुद्ध रक्त जबकि शिरा में अशुद्ध रक्त संचारित होता है। और तीसरा है धमनी में कपाट रहित जबकि शिरा कपाटयुक्त रक्त नालिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, कोई वस्तु सजीव है इसका निर्धारण करने के लिए आप किस मापदंड का प्रयोग करेंगे। देखिए ये क्वेश्चन फिर एक बार रिपीट होगा, शायद हमको लग रहा है कि स्टार्टिंग में भी हम आपको बताएं। देखिए किसी वस्तु को सजीव सिद्ध करने के लिए हम निम्नलिखित मापदंडों का प्रयोग करेंगे। पहला, हम लोगों ने आ, कोई सजीव कोई सजीव है इसका निर्धारण करने के लिए हम लोग श्वसन, पोषण और उत्सर्जन वगैरह के बारे में समझ रहे थे, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा आउटस्टैंडिंग है, थोड़ा सा ये भी देख लीजिए। यदि यदि वस्तु गति, वृद्धि, प्रचलन, आणविक गति दर्शाती है तो वो सजीव है। देखिए एक ये है नेचर। दूसरा है शरीर संरचना कोशिकीय, ऊतकीय, अंगतंत्रीय स्तर की है तो भी वो सजीव होगा। और तीसरा है कि जैव प्रक्रम, पोषण, श्वसन, उत्सर्जन, जनन आदि है परिलक्षित हो रहा है तो ये भी क्या है, सजीव का एक लक्षण है, तो हम इसे भी निर्धारित कर लेंगे, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, श्वसन और दहन में दो अंतर लिखें। तो श्वसन एवं दहन में निम्नलिखित अंतर है, श्वसन एवं जैविक प्रक्रिया है जबकि दहन एक अजैव है। और दूसरा है श्वसन क्रिया द्वारा धीरे धीरे ऊर्जा मुक्त होता है जबकि दहन क्रिया द्वारा तेजी से ऊर्जा मुक्त होता है।
तो ये था टेंथ क्लास के साइंस सब्जेक्ट का ऑल इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों शामिल थे। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा और लगभग क्वेश्चन पर आप लोगों का कमांड होगा। तो कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई, अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दे, शेयर कर दे चारों तरफ अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा सके उतना ज़्यादा शेयर कर दे। और चैनल पर अगर आप लोग नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। विदा लेती हूँ आप सभी लोगों से इसी के साथ। तो बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।